So hey guys, this Neeraj and watching Qtricks. यदि आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पे क्लिक करके ऑल पे जरूर क्लिक कर दीजिएगा। लाइव सेशन जब भी होगा या रिकॉर्डेड होगा, अपलोड होगा, आपको नोटिफिकेशन उसका मिल जाएगा। तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं डायरेक्शन एंड डिस्टेंस, दिशा व दूरी। ठीक है, बहुत ज़्यादा अलग-अलग टाइप के क्वेश्चंस होते हैं इसके, लेकिन मुझे उम्मीद है कि बहुत ज़्यादा हायर लेवल आपके एग्जाम में नहीं आएगा। तो मैंने कोशिश की है कुछ अच्छे क्वेश्चंस आज लेने की। क्वेश्चन से हम पढ़ेंगे, थोड़ा सा पहले बेसिक कंसेप्ट को सीखेंगे, उसके बाद जो है क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करेंगे। ठीक है, तो thank you Nitin, thank you so much. ठीक है, तो शुरू करते हैं फिर अच्छी class guys, direction and distance, दिशा व दूरी। क्वेश्चन हिंदी इंग्लिश दोनों में है। इंग्लिश में तो मैंने खुद टाइप किया हुआ है और हिंदी जो है गूगल ट्रांसलेट की तरफ से की हेल्प से हम लिखते हैं। थोड़ी बहुत गलती हिंदी में हो सकती है, लेकिन क्वेश्चन इंग्लिश में हो तब भी मैं उसको हिंदी में समझाता हूँ। जो लोग क्लास में पहली बार हैं, this is Neeraj, I am a plus educator at Unacademy for banking exam. ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आज की क्लास की तरफ। तो गाइस सबसे पहले आपके सामने यहाँ पे आपको चार एरो दिख रहे हैं, बहुत ध्यान से समझिएगा। गुड इवनिंग सुनीता, बहुत ध्यान से समझिएगा। अब देखिए जो चार एरो हैं, चार एरो का मतलब आप ये मान के चलेंगे कि ये सामने आप जब क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, दिशा व दूरी यानी डायरेक्ट डायरेक्शन और डिस्टेंस के क्वेश्चन को जब आप सॉल्व करेंगे तो आपके सामने एक पेपर होगा सॉल्व करने के लिए, है ना, पेपर पेन होगा। तो आप ये समझेंगे कि ये आपका पेपर पेन है, जो आपकी स्क्रीन है ये पेपर पेन है, वहां पे आपको एक प्लस का निशान बनाना है और इस प्लस को निशान को जब बनाएंगे तो इसके अकॉर्डिंग जो आपका होगा वो होगा ईस्ट इधर होगा, वेस्ट इधर होगा, नॉर्थ इधर होगा और साउथ आपका इधर होगा। यदि ईस्ट की मैं बात करूँ तो ईस्ट को कहते हैं हिंदी में पूरब, क्या कहते हैं, पूरब या पूर्व दिशा कहते हैं। और वेस्ट होता है पश्चिम, जिधर सूरज डूबता है। ठीक है, और नॉर्थ आपका हो गया उत्तर, जहां अक्सर हमें पहाड़ दिखाई देते हैं, बचपन से ही सिखाया, सिखा, सीख रहे हैं हम लोग। और साउथ का मतलब होता है क्या, दक्षिण। ठीक है, दक्षिण। चलिए, तो north, east, west, north, south, यानी जब भी आप इसको अपने कॉपी में, रफ कॉपी में ड्रॉ करेंगे तो इस प्लस के निशान के ऊपर की साइड आपका नॉर्थ होगा, नीचे की साइड साउथ होगा यानी दक्षिण होगा, राइट साइड में ईस्ट होगा और लेफ्ट साइड में पश्चिम यानी वेस्ट होगा। ठीक है, बस इतना आपको ध्यान रखना है। अब दूसरी चीज आती है, एक क्वेश्चन आप लोगों ने देखा होगा डिग्री वाले आते हैं कि 90 डिग्री घूम जाना या 180 डिग्री घूम जाना, वो क्वेश्चन आज मैंने इंक्लूड नहीं किए हैं। ठीक है, फिर भी मैं आपको समझा दे रहा हूँ यहाँ पे, वो अगले सेशन में हम लोग इंक्लूड करेंगे। देखिए आपको पता है कि जो ये वाला, एक सेकंड मैं यहाँ पे चीज़ें इरेज कर लूँ तब आपको क्लियर समझाऊंगा। ठीक है, ये मैं जो हिंदी में लिखा हुआ है इसको मैं इरेज कर दे रहा हूँ क्योंकि मुझे एंगल आपको समझाना है। चलिए देखिए, आपको दिख रहा है कि जो ये एंगल बनता है ये 90 डिग्री का होता है। ठीक है, 90 का हाफ क्या होता है, 90 का हाफ होता है 45, यानी 45 डिग्री घूमने का मतलब है जिसको मैं और ऐसे इसको मैं कट करूं, यदि डिवाइड करूं तो ये जो डायरेक्शंस होती हैं कौन कौन सी डायरेक्शन होती हैं, ये डायरेक्शन नॉर्थ और ईस्ट के बीच में है तो इसको हम कहते हैं नॉर्थ ईस्ट यानी उत्तर पूर्व, है ना। हिंदी में क्या कहेंगे, हिंदी में कहेंगे उत्तर पूर्व। उसी तरह ये डायरेक्शन आपकी साउथ ईस्ट में है, के बीच में है, तो ये डायरेक्शन कहलाती है साउथ ईस्ट यानी दक्षिण पूर्व, ठीक है, दक्षिण पूर्व। Similarly south west, south west का मतलब दक्षिण पश्चिम, ठीक है, दक्षिण पश्चिम यानी साउथ वेस्ट। उसी तरह जो ये डायरेक्शन होगी वो होगी नॉर्थ वेस्ट, यानी आपका क्या हो जाएगा, उत्तर पश्चिम, क्या हो जाएगा, उत्तर पश्चिम, ये डायरेक्शन आपकी हो जाएगी, ठीक है। I hope आप कई लोगों को ये सब चीजें आती भी होंगी, लेकिन प्रैक्टिस करना जरूरी है और मुझे बिल्कुल बेसिक से बताना पड़ेगा कि कई लोग ऐसे भी हो सकते हैं जिनको समझ में मतलब चीजें पहले से क्लियर ना हो। तो जो आपका ये एंगल बनता है ये 90 का बनता है और आपको पता है कि ये पूरा जो एंगल बनता है ये 180 का बनता है और 90 का हाफ आपका 45 होता है। तो बेसिकली जो आपके क्वेश्चन आते हैं उसमें रोटेट के लिए 90 डिग्री या 45 डिग्री और 180 डिग्री के लिए वो बोलता है। आज के लेसन में मैंने ये क्वेश्चन इंक्लूड नहीं किए हैं क्योंकि इसके अलावा भी बहुत सारे क्वेश्चन होते हैं जिनको पहले करना जरूरी है। इन क्वेश्चंस को मैं जब प्रैक्टिस सेशन कराऊंगा या कल की क्लास में इसके अलग से क्वेश्चंस में करवा दूंगा, कोई बहुत ज़्यादा टफ नहीं होते हैं, हालांकि ये क्वेश्चन ज़्यादा आसान होते हैं एंगल वाले, ठीक है। तो अब हम बात करेंगे राइट और लेफ्ट की, यानी जब आपसे कहा जाए कि आपको राइट मुड़ना है या लेफ्ट मुड़ना है, ठीक है, बहुत ध्यान से समझिएगा, ठीक है। अब देखिए मैंने क्या कहा, इस स्क्रीन को आपको अपनी कॉपी समझना है कि आपकी कॉपी है और आपने यहाँ पे प्लस का सिंबल बनाया हुआ है जिसके प्लस के ऊपर साइड नॉर्थ है, नीचे साउथ है और ये ईस्ट है और वेस्ट है, ठीक है। अब जरा समझिए लेफ्ट और राइट यानी दाएं और बाएं चलने का क्या मतलब होता है, ठीक है। मान लेते हैं कि हम लोग नॉर्थ की तरफ चल रहे हैं, मैं हर चीज आपको क्लियर करूंगा, ठीक है। नॉर्थ की तरफ चल रहे हैं, तो यदि हम नॉर्थ की तरफ चल रहे हैं तो इसका मतलब हम सीधे चल रहे हैं, तो हमारे दाएं हाथ में राइट होगा और लेफ्ट हैंड में हमारा लेफ्ट होगा, बायां होगा। यानी यदि हम नॉर्थ डायरेक्शन की तरफ चल रहे हैं और इस पॉइंट के बाद हमसे कहा गया है कि आपको राइट मुड़ना है, तो राइट मुड़ने का मतलब है आपको इस तरफ मुड़ना है। हमेशा जब भी आपसे कहा जा रहा है कि आपको नॉर्थ मुड़ना है तो राइट मुड़ना है, तो आप इस डायरेक्शन में फिगर करें, ठीक है। चलिए अब देखिए इधर मुड़े हम लोग, राइट मुड़े। अब अगेन आपसे कहा गया है कि आप राइट मुड़ना है आपको, आप किस डायरेक्शन में, अब आप ईस्ट वाली डायरेक्शन में, पहले आप नॉर्थ वाली डायरेक्शन में थे, फिर आपसे राइट मुड़ने के लिए कहा गया, आप एज्यूम करिए कि इस ईस्ट की डायरेक्शन में आप देख रहे हैं, या आपको एज्यूम करना होगा कि इस ईस्ट की डायरेक्शन में आप देख रहे हैं, तो आप खुद सोच सकते हैं कि आपका राइट किधर होगा। यदि आप ईस्ट की डायरेक्शन में देख रहे हैं, यदि आप पूर्व की दिशा में देख रहे हैं, तो आपका राइट इधर होगा, यानी आपको साउथ की तरफ मुड़ना है, ये आपका राइट हो गया। इसी तरीके से फिर राइट मुड़ेंगे तो ये हो जाएगा, फिर राइट मुड़ेंगे तो इस तरीके से आपका ये राइट चलता रहेगा। सिमिलरली यदि आप फिर से नॉर्थ की डायरेक्शन में चल रहे हैं, ठीक है, मेरे थंब में जो राइट थंब है उसमें थोड़ा सा पेन है, कट गया था सुबह, दैट्स वाई राइटिंग उतनी अच्छी नहीं हो रही है आज, ठीक है, थोड़ा सा आप लोग मैनेज करिएगा। तो यदि आप नॉर्थ डायरेक्शन में चल रहे हैं और आपसे कहा जा रहा है लेफ्ट, तो जैसे आप राइट के लिए इधर मुड़े थे, आपको लेफ्ट के लिए किधर चलना है, लेफ्ट के लिए आपको इधर चलना है।
आप लेफ्ट मुड़े, ठीक है, क्यों? क्योंकि आप यदि नॉर्थ की तरफ मुड़ के खड़े हैं, मान लेते हैं कि आप कंपास है आपका और आप इस डायरेक्शन में खड़े हैं, तो आपका ऑब्वियसली आपका राइट ये होगा और आपका लेफ्ट ये होगा, तो ये आपका लेफ्ट हो गया, है ना, यानी बायां साइड हो गया, आपसे बाएँ मुड़ने का कहा गया, आप इधर मुड़ेंगे। अब आप किस डायरेक्शन में, अब आप वेस्ट डायरेक्शन में। यदि आप वेस्ट, वेस्ट डायरेक्शन, हाँ मींस क्लॉक, क्लॉकवाइज मूवमेंटम, बिल्कुल सुमन, बिल्कुल ठीक है। क्लॉकवाइज मैं यहाँ पे नहीं बोलना चाह रहा हूँ because कई सारे स्टूडेंट्स हिंदी वाले भी हैं, इसीलिए मैं उस वर्ड को नहीं बोलना चाह रहा था, ठीक है, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। अब आप वेस्ट डायरेक्शन में हैं, यानी आप पश्चिम दिशा में हैं, तो पश्चिम दिशा में यदि आपने अपना फेस कर रखा है, थोड़ा सा एज्यूम करिए, यदि आप पश्चिम दिशा में आपका फेस है तो आपका राइट ये होगा और आपका लेफ्ट ये होगा, यानी आपको यदि मैं फिर राइट मुड़ने के लिए कहूंगा तो आपका राइट ये हो जाएगा, और लेफ्ट मुड़ने के लिए राइट ये होगा, लेफ्ट होगा, सॉरी लेफ्ट मुड़ने के लिए कहूंगा तो आपका लेफ्ट ये हो जाएगा, और राइट मुड़ने के लिए कहूंगा तो आपका राइट ये हो जाएगा। जस्ट आपको क्या करना है, आपको इस जो ये फिगर है इसको ड्रॉ कर लेना है और एज्यूम करना है कि किस डायरेक्शन में आप देख रहे हैं, उस डायरेक्शन में एरो बनाइए और एज्यूम करिए कि यदि आप साउथ की तरफ देख रहे हैं तो आपका राइट क्या होना चाहिए, आपका राइट ये होना चाहिए और आपका लेफ्ट ये होना चाहिए, ठीक है। समझ में आ गया सभी को, ये चीजें क्लियर हैं। अब जरा मैं एक बार और चीज समझा दे रहा हूं कि यदि मैं साउथ की तरफ चल रहा हूं, एक सेकंड, ओके मैंने सब कुछ इरेज कर दिया है गाइस, नॉर्थ गलती से नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट, ठीक है। मान लेते हैं कि मैं साउथ की तरफ चल रहा हूं, ठीक है, मैं साउथ की तरफ किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट से, किसी एक पर्टिकुलर बिंदु से मैं साउथ की तरफ चल रहा हूं और मुझे राइट मुड़ने के लिए कहा जाता है, तो देखिए साउथ की तरफ एज्यूम करिए कि आप दक्षिण दिशा की तरफ देख रहे हैं। यदि आप दक्षिण दिशा की तरफ देख रहे होंगे तो आपको पता है कि नॉर्थ का अपोजिट दक्षिण है, है ना, यानी आपको 180 डिग्री घूमना पड़ेगा, और यदि आप 180 डिग्री घूमेंगे तो आपका नौ, आपका राइट आपका लेफ्ट और लेफ्ट राइट बन जाएगा। दोबारा समझिए, यदि आप नॉर्थ यानी उत्तर दिशा में देख रहे हैं तो यह आपका राइट होगा और यह आपका लेफ्ट होगा। यदि आप 180 डिग्री घूम गए, यानी पहले आप उत्तर दिशा की तरफ देख रहे थे, आप दक्षिण दिशा की तरफ देख रहे हैं, तो ऑब्वियसली आपका राइट अब ये हो जाएगा और आपका लेफ्ट ये हो जाएगा। आप साउथ डायरेक्शन में हैं, चल रहे हैं और आपसे कहा जा रहा है कि आपको दाएँ मुड़ना है, दाएँ का मतलब राइट मुड़ना है, तो आप इधर मुड़ेंगे, ठीक है, आप इधर मुड़ेंगे। और आपसे कहा जा रहा है लेफ्ट मुड़ना है तो आप किधर मुड़ेंगे, आप इधर मुड़ेंगे। ये सब चीजें आपको इस फिगर से एक दो क्वेश्चन में आपको फिगर की जरूरत पड़ेगी, अदरवाइज आपको फिगर की जरूरत नहीं पड़ेगी। मुझे सब लोग कंफर्म करेंगे कि यहां तक सबको क्लियर है? Is it clear to all of you till yet? मुझे एक बार कंफर्म कर दीजिए गाइस कि सबको यहां तक समझ में आ गया है, यहां तक सबको क्लियर है, एक बार कंफर्म कर देना, उसके बाद मैं आगे बढ़ूंगा। क्लियर? चलिए सभी लोगों को क्लियर है गाइस, सभी लोग एक बार कमेंट सेक्शन में बताएँ जितने भी लोग क्लास में हैं। नितिन, अर्चना, रीता, बबीता ने बता दिया है, सुमंत ने भी बता दिया है, आ, दीपा, रीता, जितने लोग भी क्लास में, make me confirm in the comment section कि is it clear to all of you. चलिए, मुझे लग रहा है कई लोगों का लेट चल रहा है, थोड़ा सा डिले चल रहा है। चलो सबको क्लियर है। अब हम बढ़ेंगे एक बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरम की तरफ। जो लोग बायो वाले हैं या जिन लोगों जो बायो वाले स्टूडेंट्स हैं, लर्नर्स हैं, या आर्ट्स वाले स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, जो बायो वाले हैं उन्होंने ये थ्योरम पढ़ी हुई है, लेकिन होप भूल गए होंगे, ठीक है, मैं ऐसी उम्मीद करूंगा कि आप भूल गए होंगे। और आर्ट्स वालों ने ये थ्योरम नहीं पढ़ी होगी या पढ़ी होगी, सभी ने ये थ्योरम पढ़ी होगी। कक्षा 10 में ये थ्योरम होती है, जिसको हम कहते हैं पाइथागोरस थ्योरम। क्या कहते हैं? पाइथागोरस थ्योरम, यानी पाइथागोरस का प्रमेय, ठीक है, पाइथागोरस का प्रमेय। बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है, ठीक है, बिल्कुल मैं अच्छे से आपको समझा दूंगा, बिल्कुल कंफ्यूज नहीं करूंगा। पाइथागोरस प्रमेय इसको कहा जाता है। पाइथागोरस प्रमेय का यूज हम क्यों करते हैं ये आपको समझना है। जो बायो और आर्ट्स बैकग्राउंड के लिए उनके लिए थोड़ा सा टफ पड़ सकता है, हालांकि आप सभी लोग कक्षा 10 में इसको पढ़ चुके हैं, लेकिन तब भी एक बार रिवाइज करना जरूरी है। मैं उतना डीप आपको नहीं बताऊंगा, बस आपको जितना सॉल्व करना है मैं उतना बताऊंगा, ठीक है। जैसा कि मैंने कहा कि आपका, मैंने एज, ये आपका क्या है, नॉर्थ है, ये आपका साउथ है, ये आपका ईस्ट है और ये वेस्ट है, ठीक है। और मैंने आपसे कहा, हाँ याद है, चलो बहुत अच्छी बात है, ये जो आपका एंगल होता है 90 का होता है, ठीक है, समझे, 90 का होता है। अब मैं कह रहा हूं, एक सिंपल सी बात को समझिए मेरी, यदि मैं कह रहा हूं कि कोई पर्सन है, वो पर्सन इस पॉइंट से चलना शुरू कर रहा है, ठीक है, इस पॉइंट से चलना शुरू कर रहा है और यहां तक पहुंचता है कुछ पर्टिकुलर डिस्टेंस को कवर करके, और ये डिस्टेंस 4 किलोमीटर है मान लेते हैं, ठीक है, 4 किलोमीटर की ये डिस्टेंस है, और यहां से फिर वो ऊपर चलता है और ऊपर भी वो 4 किलोमीटर के डिस्टेंस को तय करता है, 4 किलोमीटर की दूरी को तय करता है। और आपसे पूछा जा रहा है कि जहां से उसने शुरू किया और जहां पे उसने खत्म किया, वहां से वहां तक की जो दूरी है वो कितनी है। अब दूरी का मतलब 4 और 4 8 नहीं, दूरी का मतलब है ये वाली डिस्टेंस जो है, ठीक है, ये वाली जो डिस्टेंस है इसको हम लोग दूरी के नाम से जानेंगे। यदि साइंटिफिक टर्म में बात करें तो इसको विस्थापन कहा जाता है, इसको विस्थापन के नाम से भी जाना जाता है। इन, इंग्लिश में हम लोग डिस्प्लेसमेंट कहते हैं। क्या कहते हैं? डिस्प्लेसमेंट कहते हैं। एक्चुअली जो डिस्टेंस होती है वो 448 होती है, और जो डिस्प्लेसमेंट होता है, देखिए कितने नाम से इसको जाना जा सकता है। एक विस्थापन कहते हैं, एक डिस्प्लेसमेंट कहते हैं इसको इंग्लिश में, ठीक है, और इसको हम लोग कहते हैं शॉर्टेस्ट डिस्टेंस भी के नाम से भी जाना जाता है कि सबसे कम दूरी, दो किसी दो बिंदुओं के बीच की सबसे कम दूरी को हम लोग डिस्प्लेसमेंट, विस्थापन या शॉर्टेस्ट डिस्टेंस के नाम से भी जानते हैं। एग्जाम में आपसे पूछता है ऐसा क्वेश्चन, इसीलिए इस थ्योरम को बताना जरूरी है, ठीक है। मैं सारी चीजें इरेज करके एक बार दोबारा आपको क्लियर कर दे रहा हूं। पाइथागोरस थ्योरम इसको कहा जाता है। मान लेते हैं कोई पर्सन है, उसने यहां से यहां तक वो चला, फिर उसे बोला गया कि आपको दाएं मुड़ना है और फिर ऊपर चलना है, यहां तक उसने दूरी तय की, और आपसे बोला गया कि ये जो पॉइंट है ये उसका घर था जिसको हमने ए नाम दिया है, और इसको हमने बी नाम दिया है, इसको हमने सी नाम दिया है, ठीक है, आई बात समझ में। और यहाँ पे आपको ये वाली दूरी निकालनी है, ये आपसे पूछा जाएगा एग्जाम में। अब आपको क्या करना है, आपको पता होगा कि 90 डिग्री होगा। हमेशा ये वाली जो थ्योरम है, ये जो प्रमेय है, वो तभी लगती है जब ये जो एंगल होता है ये 90 डिग्री का होता है, यानी 90 डिग्री का होता है, तभी ये लगेगा, ठीक है। यहाँ पे आपको तीन साइड्स दिख रही हैं, एक साइड ये है, एक साइड ये है और एक साइड ये है। इस साइड को हम कहते हैं क्या, बेस कहते हैं। क्या कहते हैं? बेस कहते हैं। हिंदी में इसको आप आधार कह सकते हैं, ठीक है। और इस साइड को हम लोग कहते हैं परपेंडिकुलर। परपेंडिकुलर का मतलब इसको हिंदी में हम लंब के नाम से जानते हैं, ठीक है, परपेंडिकुलर, ठीक, यानी ऊंचाई, हाइट के नाम से भी इसको आप जान सकते हैं, ठीक है, हाइट हो गई। आपको बहुत मैथमेटिकल टर्म नहीं पढ़ने हैं। और जो ये वाली दूरी है इसको हम लोग कर्ण के नाम से जानते हैं या इंग्लिश में इसको हाइपोटेन्यूज कहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे ये सारे मैथमेटिकल टर्म आपको पढ़ने की कोई आवश्यकता नहीं है। यहाँ पे आपको केवल इतना याद रखना है कि आपको दो बिंदु के बीच की दूरी निकालनी है और वो दूरी कौन सी होगी, ये होगी, और ये जो होगा आपका 90 डिग्री होगा, यानी 90 डिग्री से आपके दो चीजें बंधी हुई होंगी और तीसरी लाइन ऐसे होगी, ठीक है। अब यहाँ पे एक जो फॉर्मूला होता है उस फॉर्मूले को आपको याद कर लेना है। वो क्या फॉर्मूला होता है, हालाँकि बहुत ज्यादा टफ नहीं है, ए बी सी मैंने इसको नाम दिया हुआ है, ठीक है। अब देखो फॉर्मूला क्या होता है, आपको इसकी डिस्टेंस निकालने के लिए ये वाली जो डिस्टेंस, एक सिंपल सा फॉर्मूला इसका होगा। यदि मैं इसको स्मॉल ए, इसको स्मॉल बी और इसको स्मॉल सी नाम दूँ तो इसका जो फॉर्मूला होगा वो होगा ए स्क्वायर यानी ए का वर्ग बराबर बी का वर्ग यानी बी स्क्वायर प्लस सी का वर्ग यानी सी स्क्वायर। ये सिंपल सा एक फॉर्मूला आपका बनता है, ठीक है। जैसे कि मैं बोलूं कि ए से सी की तक की जो दूरी थी वो आपकी पांच किलोमीटर थी, ठीक है, पांच किलोमीटर थी। चलो आठ मान लेता हूं इसको मैं, एट एट ज़ा सिक्सटी फोर हो जाएगा और इसको मैं सिक्स किलोमीटर मान लेता हूं, ठीक है। एक आपको इजी करने के लिए मैंने ये आपको बता दिया, एट किलोमीटर और सिक्स किलोमीटर की डिस्टेंस मैंने मान ली। आपको मान रख देना यानी वैल्यू रख देनी है। A square is equal to क्या हो जाएगा, बी स्क्वायर यानी आठ का स्क्वायर धन छह का स्क्वायर यानी प्लस सी का स्क्वायर यानी सिक्स स्क्वायर। तो जो ए स्क्वायर यानी ए का वर्ग की वैल्यू होगी वो ए होगी eight eight sixty four plus six six thirty six. अब जब आप इसको अब ऐड करेंगे तो जो ए स्क्वायर का मान आएगा वो सौ आएगा, और जब स्क्वायर को आप इधर लेके जाते हैं तो जो ए की वैल्यू निकल के आती है वो आती है अंडर रूट के अंदर सौ, यानी सौ का वर्गमूल, और सौ के वर्गमूल कितना होता है, दस होता है, यानी ए और बी के बीच की जो दूरी हो गई वो दस हो गई, ठीक है। दोबारा समझ लीजिए, दोबारा समझने के लिए मैं एक बार और एक ट्रायंगल ले रहा हूं। मान लेते हैं कि ये एक ट्रायंगल है, ठीक है, ट्रायंगल है मतलब ये एक दूरी तय की गई है, यहाँ से यहाँ तक की एक दूरी तय की गई है और यहाँ से यहाँ तक की दूरी तय की गई है, और बोला गया है आपसे कि यहाँ से यहाँ तक की दूरी बारह किलोमीटर की थी और यहाँ से यहाँ तक की दूरी जो है नौ किलोमीटर की थी। आपको ये दूरी निकालनी है। अब इसको कैसे निकालेंगे आप, आपको पता है कि जो इसका स्क्वायर होगा ए बी सी, यानी जो ए का स्क्वायर होगा इसके और इसके स्क्वायर के बराबर होगा, यानी ए का स्क्वायर होगा बारह का स्क्वायर धन नौ का स्क्वायर, बस इतना कर देना है आपको, ठीक है। दोनों का स्क्वायर करके उनको ऐड कर देना है, तो ये होगा एक सौ चवालीस धन इक्यासी, तो ये आपका आ जाएगा चार और एक पांच, आठ चार बारह, एक और एक दो, दो सौ पच्चीस आ गया। और दो सौ पच्चीस किसका स्क्वायर होता है, ए स्क्वायर का मान हो गया दो सौ पच्चीस, तो जो ए की वैल्यू होगी, ए की वैल्यू होगी वो वर्गमूल के अंदर दो सौ पच्चीस होगी, और दो सौ पच्चीस आपको किसका होता है, पंद्रह का स्क्वायर आपका दो सौ पच्चीस होता है, जो ए का मान होगा वो पंद्रह हो जाएगा, ठीक है। सबको क्लियर हो गया है, I hope किसी को दिक्कत नहीं होगी, सबको क्लियर है ना? Is it clear to all of you? Make me confirm guys, क्या सबको समझ में आ गया है? ठीक है, तो मैं आगे बढ़ूंगा क्वेश्चंस की तरफ अब।
सबको क्लियर है या दोबारा बताना है तो भी मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए जल्दी से। चलो बहुत बढ़िया, सबको क्लियर हो गया है, वेल डन। चलो बढ़ते हैं क्वेश्चंस की तरफ। तो पहला क्वेश्चन गाइज आपके सामने है, इस क्वेश्चन को मैं सॉल्व करूंगा, उसके बाद ही आप लोग देखेंगे, ठीक है। स्ट्रेंथ कम होती जा रही है आज, क्या कारण है? सबको आता है क्या डायरेक्शन एंड सेंस? चलिए देखिए, Ashok started walking towards south. After walking 50 meters, he took a right turn and walked 30 meters. He then took a right turn and walked 100 meters. He again took a right turn and walked 30 meters and stopped. घबराइए नहीं, आसान क्वेश्चन है, कैसे सॉल्व करना है उसको हम देखेंगे। How far and in which direction was he from the starting point. क्या कहा जा रहा है आपसे कि जो अशोक है वो दक्षिण की ओर से चलना उसने चलने लगा, दक्षिण की ओर चल रहा है वो, ठीक है। 50 मीटर चलने के बाद उसने एक दाहिनी करवट ली, यानी दाहिनी ओर वो मुड़ा और 30 मीटर और चला। उसने फिर एक सही मोड़ लिया। सही का मतलब होता है दाहिना, ठीक है, क्योंकि राइट इंग्लिश में राइट मतलब राइट का जो दो मीनिंग होते हैं, एक आपका दायां भी होता है, एक सही भी होता है। तो इसको गूगल जो है दायां को सही इसने लिख दिया है, आप लोग समझ रहे होंगे। सही मोड़ लिया यानी दायां मोड़ लिया और 100 मीटर चला। उसने फिर से एक सही मोड़ लिया यानी एक दायां मोड़ और लिया और 30 मीटर चला और फिर वो रुक गया। वह शुरुआती बिंदु से कितनी दूरी में और किस दिशा में था ये आपसे पूछ रहा है। चलिए देखते हैं। Ashok started walking toward south, यानी अशोक ने किधर चलना शुरू किया? साउथ की तरफ चलना शुरू किया, ठीक है। ये मैंने बना दिया, आपको डायरेक्शन हमेशा ऐसे बनाने की जरूरत नहीं है, धीरे धीरे लर्न हो जाएगा। नॉर्थ, ठीक है, नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट, ठीक है। इधर उसने चलना शुरू किया। आफ्टर वॉकिंग 50 मीटर्स, यानी 50 मीटर वो चला है तो इसको मैंने 50 नाम रख दिया, ठीक है। He took a right turn. अब देखिए राइट, जब आप नॉर्थ की तरफ थे तो ये राइट आपका ये था, ये लेफ्ट था, तो इस बार आपका राइट ये हो जाएगा और लेफ्ट आपका ये हो जाएगा, ठीक है। राइट की तरफ मुड़ा हुआ और कितना चला? Right turn and walk 30 metre, 30 metre की तरफ चला। अब देखिए यहाँ पे ड्रॉ करते वक्त आपको ये ध्यान रखना है कि जो 50 है, 50 से छोटा होगा 30, लेकिन कई बार होता है कि हम लोग को अलग डिजाइन कर लेते हैं, हम लोग लाइक पहले पता नहीं चलता कि भाई बाद वाली वैल्यू क्या है, तो अब हमको लग रहा है कि 30 जो है बड़ा हो गया है 50 से, तो 50 को थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं, ठीक हो गया। He then took a right turn, उसने फिर से एक दायां मोड़ लिया। अब जब आप दाएं से दाएं में चलते हैं तो आप अपने दाएं तरफ ही मुड़ेंगे। दायां मोड़ लिया और वो फिर 100 मीटर चला। अब देखो ये 50 है तो हमें इसका डबल करना पड़ेगा, है ना, तो हम एक काम करेंगे 50 को यहां तक एज्यूम करेंगे और इसका डबल ये कर लेंगे 100 मीटर, ठीक है। ये पूरा 100 मीटर हो गया, 100 metre. He again took a right turn, उसने फिर से एक राइट टर्न लिया और 30 मीटर वो और चला। अब देखिए यहाँ भी 30 है, यहाँ भी 30 है, तो यहाँ से वो यहाँ पहुंच गया और ये 30 हो गया, ठीक है। और ये जो डिस्टेंस है इसको हमने 100 को 2 पार्ट में स्प्लिट कर दिया, 50 और 50, ठीक है, समझ में आ गया। चलो 50, आ गया समझ में? यानी ये यहाँ से वो चला था, यहाँ से वो चला था, इस पॉइंट से वो चला था और यहाँ पे वो पहुँच गया। आपसे क्या पूछा गया है, how far and he is which direction starting point, यानी वह शुरुआती बिंदु से कितनी दूरी पर और किस दिशा में है। शुरुआती बिंदु से वो कितनी दूरी पर है, 50 मीटर की दूरी पर है, है ना। और 50 वाले दो ऑप्शन है हमारे पास, 50 मीटर साउथ और 50 मीटर नॉर्थ, है ना। तो अब देखिए यहाँ पे आपसे पूछा गया है कि वह शुरुआती बिंदु से कितनी दूरी पर है और किस दिशा में, यानी इससे किस दिशा में, इससे नहीं, जहाँ पे वो है वहाँ से नहीं पूछा है, आपसे यहाँ से पूछा। देखिए गलती हो सकती है, कई लोग सोचते हैं कि भाई यहाँ पहुँचा है तो साउथ की तरफ देख रहा है, इससे नहीं होगा, यहाँ से पूछ रहा है तो वो नॉर्थ की तरफ देख रहा है, यानी 50 मीटर तो हमारा है ही है, और नॉर्थ यानी किस दिशा में, उत्तर की दिशा में, वो है अपनी स्टार्टिंग पॉइंट से, यानी शुरुआती बिंदु से, यानी ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 2। चलो, town D is towards east of the town F, town B is towards north of town D, town H is towards south of town B, towards which direction is town H from D. मैं इस तरीके से बताऊँगा कि जो बिल्कुल बेसिक है, जो पहली बार डायरेक्शन पढ़ रहे हैं उनको भी समझ में आ जाए। ठीक है, टाउन डी है यानी जो शहर डी है, शहर, शहर, डी शहर, टाउन डी शहर के पूर्व की ओर है, एफ शहर के। ये देखो यहाँ पे इसने गलत कर दिया है, एक सेकंड रुकना, हाँ, एफ टाउन बी शहर के उत्तर की ओर है। ओके गाइज, ये इसने हिंदी में ट्रांसलेशन गलत कर दिया है, ठीक है, मैं समझा दे रहा हूँ। देखो town D is towards east, मैं खुद जो है बहुत ज्यादा परेशान हूँ इस चीज को लेके, गूगल ट्रांसलेट बहुत गलतियाँ कर रहा है कुछ दिनों से। पहले ये बिल्कुल सही ट्रांसलेट करता था, बट देखिए इतना टाइम नहीं होता है कि बिल्कुल हिंदी में टाइप कर सकें, तो ट्रांसलेशन हम करते थे हमेशा से, हम ट्रांसलेट करते हैं, तो पहले तो ये सही करता था, अब पता नहीं कुछ दिनों से क्या हुआ है, इसको बिल्कुल गलतियों पे गलतियाँ कर रहा है। Town D is towards, towards east of the town F, ठीक है, ये आपका डायरेक्शन हो गया, नॉर्थ साउथ ईस्ट और वेस्ट, ठीक हो गया। अब देखो जो टाउन डी है यानी जो शहर डी है वो, अ, शहर एफ के ईस्ट में है, है ना। शहर एफ हमने बना लिया और एफ का ईस्ट यानी एफ का पूर्व किधर है, इधर है, यानी डी इधर हो गया, ठीक हो गया। चलो फिर आगे देखते हैं। अब टाउन बी जो है इज नॉर्थ ऑफ डी, यानी जो शहर बी है वो डी के उत्तर में है। डी का उत्तर कौन सा हो गया, इधर हो गया, यानी यहाँ कहीं पे बी होगा, हम बस अंदाजे पे काम कर रहे हैं। जो टाउन एच है टुवर्ड्स साउथ ऑफ बी, जो एच है ना वो बी के साउथ में है। अब बी के साउथ का मतलब भाई डी के बाद भी हो सकता है टाउन है एच, ठीक है, और डी से पहले भी हो सकता है। हमें केवल इतना बोला गया है कि बी से इधर है, बी के साउथ में है, लेकिन ये तो नहीं बोला है ना कि डी से पहले है या डी के बाद में है, ठीक है, नहीं बोला है, तो कहीं भी हो सकता है। क्या पूछा गया है कि towards which direction is the town H from the F. अब देखिए यदि डी से ऊपर है टाउन एच तो ये एफ से किस दिशा में होगा, ये कौन सी दिशा होती है, नॉर्थ ईस्ट यानी उत्तर पूर्व दिशा में होगा, है ना, नॉर्थ ईस्ट दिशा में होगा। और यदि एच इधर है तो ये किसमें होगा, ये होगा साउथ ईस्ट में होगा, होगा नहीं होगा, लेकिन हमारे पास तो श्योरिटी है नहीं, तो हम इसका उत्तर नहीं निकाल सकते, हम इसका आंसर नहीं निकाल सकते।
डेटा इंडिक्वेट इसका आंसर होगा, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, कई लोग बहुत पहले आंसर कर चुके थे, ठीक है। चलो okay, is it clear to all of you, सबको समझ में आ गया होगा। अब बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। तो भाई प्रश्न संख्या तीन यानी क्वेश्चन नंबर थर्ड है आपका, a person rode his bicycle towards northwest, ठीक है, एक person then turn left and rode one kilometre and again turn left and rode two kilometre. He found himself exactly one kilometre west of his starting point. How far did he ride northwards initially? एक व्यक्ति ने अपनी साइकिल को उत्तर की ओर घुमाया, फिर बाएं मुड़ा और एक किलोमीटर की सवारी की और फिर से बाएं मुड़कर दो किलोमीटर की दूरी तय की। उन्होंने खुद को अपने शुरुआती बिंदु से ठीक एक किलोमीटर पश्चिम में पाया। शुरू में उसने उत्तर की ओर कितनी दूरी तय की, आपसे पूछा गया है, ठीक है। A person rode his bicycle northward, यानी एक जो पर्सन है वो अपनी नॉर्थ की तरफ साइकिल चला रहा है, ठीक है। देखो एज I said मेरे थंब में कटा हुआ है, दैट्स वाई जो लाइंस है वो सीधी नहीं हो रही हैं, तो इग्नोर करना, ठीक है। देन टर्न्स लेफ्ट, आपको पता है लेफ्ट किधर है आपका, लेफ्ट इधर है, ठीक है, नॉर्थ की तरफ चलना तो लेफ्ट इधर होगा। एंड रोड वन किलोमीटर, एक किलोमीटर उसने चलाया। अब ये वाली डिस्टेंस हमको पता नहीं है, ठीक है, ये वाली डिस्टेंस उसने नहीं पता है, वन किलोमीटर चलाया और अगेन वो लेफ्ट मुड़ा और फिर उसने दो किलोमीटर चलाया, ठीक है, दो किलोमीटर चलाया। भाई एक का डबल तो थोड़ा बड़ा बनाना पड़ेगा, दो kilometre. He found himself exactly one kilometre west of his starting point. उसने कहां पाया, उसने अपने आप को, उसने अपने आप को शुरुआती बिंदु से एक किलोमीटर की दूरी में पाया पश्चिम की तरफ, है ना। तो भाई एक किलोमीटर की दूरी पश्चिम की तरफ मतलब ये भी वन था, ये भी वन था, यानी अब आपसे पूछ रहा है कि उसने नॉर्थ में कितनी साइकिल चलाई। ऑब्वियसली भाई यदि ये वन है, ये वन है, तो ये टू है, तो ये वाली दूरी कितनी होगी, दो किलोमीटर होगी, ठीक है। यानी ऑप्शन नंबर बी के साथ हम लोग जाएंगे टू किलोमीटर, ठीक है। क्लियर है ना सभी को? चलो भाई question number fourth, point R is ten metres north of point A, point K is exactly middle of the point R and A. Hindi में मत पढ़िएगा गाइस, ठीक है, हिंदी में गलतियां हो रही हैं, इसका अल्टरनेटिव कुछ ढूंढना पड़ेगा बिकॉज प्रॉब्लम्स तो हो रही हैं। Point N is seven metres east of point A, point M is seven metres east of point K, point S is six metres north of point M. What is the distance between point S and N आपसे पूछ रहा है। चलो जल्दी से बताइए, इस क्वेश्चन को सॉल्व आप लोग करेंगे, ठीक है। ऊपर वाले को पढ़िएगा, नीचे वाले को मत पढ़ना, ठीक है, ऊपर वाले को ही पढ़िएगा। क्या क्वेश्चन कह रहा है ऊपर वाले को पढ़िएगा और फिर बताइए क्या कह रहा है क्वेश्चन। चलिए आंसर करने की कोशिश करिए, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करिए, ठीक है।
सुमंत गए हैं ऑप्शन नंबर सी के साथ, यानी 11 मीटर। ओके चलिए बाकी लोग भी सॉल्व करिए। ओके बबीता का भी आंसर आ गया 11 मीटर। बाकी लोग सॉल्व कर रहे हैं ना, कोशिश करिए दोस्तों, ठीक है, कोशिश नहीं करेंगे तो नहीं होगा। अमित का आंसर आ गया C. Amit I think this is your first class, live class. जो लोग पहली बार क्लास में हैं या लाइव पहली बार हैं या रिकॉर्डेड पहली बार देख रहे हैं, जो पुराने सेशंस हैं उनको ज़रूर देखिएगा, ठीक है। बहुत सारे कितने लेसन्स हो गए हैं, 38 हो गए ना। आज सुबह जो वीडियो मैंने बनाया था उसमें मैंने आपको बता दिया है कि किस तरीके से आपको सारे वीडियोस आप देख सकते हैं, उनको ज़रूर देखिएगा दोस्तों, नहीं तो दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें सिखा रखी हैं। क्वेश्चन है आपका, point R is, point R is 10 metres north of point A, point K is exactly in the middle of point R and A, point N is the 7 meters east of point A, point M is 7 meters east of point K, point S is 6 meters north of point M. What is the distance between S and N आपसे पूछा गया है, ठीक है। चलिए thank you so much Amit. Point R is 10 meters north of point A, है ना। नॉर्थ का मतलब आपका ऊपर हो गया, यानी जो पॉइंट आर है ना, पॉइंट आर वो ए से 10 मीटर के दूरी पर है उत्तर की दिशा में, किससे, पॉइंट ए से, ठीक है। इसको हम लोग 10 नाम दे देते हैं, ए नाम देते हैं, 10 मीटर हो गया, ठीक हो गया। Point K is exactly in the middle of the point R और ए, जो आर और ए के बीच का एकदम मिडिल पॉइंट है उसको हमने के नाम दिया है। किसका नाम दिया हमने, के नाम दिया, यानी ये 5 हो गया और ये आपका 5 हो गया, ठीक है। Point N is 7 metre east of point A, जो पॉइंट एन है वो 7 मीटर की दूरी पर है पॉइंट ए से, ठीक है। Point N, sorry, point N जो है वो 7 मीटर की दूरी पर ईस्ट में है, यानी पूर्व दिशा में है, किसमें, 7 मीटर की दूरी पे, ठीक हो गया। चलिए फिर point M is 7 metre east of point K, जो पॉइंट एम है वो के से 7 मीटर ईस्ट में है, बिल्कुल इसी के पैरेलल में चलेगा इसका मतलब है ना, ये पॉइंट एम हो गया और ये भी 7 हो गया। फिर point S is 6 metres north of point M, है ना, 6 मीटर, ठीक है, 6 मीटर का मतलब है ये पॉइंट एम है, ठीक, अब ये पॉइंट एम है तो point S is 6 metre north of point M. अब देखो ये 5 मीटर है ना, तो यानी इससे थोड़ा सा ऊपर जाएगा यहाँ पर 6 मीटर, और ये पॉइंट एस हो जाएगा, ठीक है। What is distance between point S और एन, एस और एन के बीच की आपकी दूरी पूछी गई है, तो 6 ये हो गया और ये 5 है तो यहाँ से यहाँ तक भी 5 होगा, 6 और 5 11 हो जाएगा, यानी 11 मीटर्स, ठीक है। अब बिल्कुल विक्रम आप भी देखिए, आप, अ, thank you so much Rita, thank you, बिल्कुल देखा करिए। नहीं विक्रम आप भी देख सकते हैं, बिल्कुल रिकॉर्डेड देखिए, पुराने रिवीजन करना बहुत जरूरी है, ठीक है। चलो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 5 की तरफ, ठीक है। गाइज आप लोग क्वेश्चन नंबर 5 को कोशिश करिए सॉल्व करने की। मैंने अपना लैपी चार्ज पे नहीं लगाया, डिस्चार्ज का नोटिफिकेशन आया है, मुझे 1 मिनट दीजिएगा, आप लोग क्वेश्चन सॉल्व करिए, मैं जरा चार्जिंग पे लगा दूं, ठीक है, मैं भूल गया हूँ, गिव मी अ मिनट, आप लोग सॉल्व करिए क्वेश्चन तब तक। ग्रुप एग्जिट हो गया प्रियंका, कोई बात नहीं, दोबारा ज्वाइन कर लीजिएगा। मैं देख रहा था कि आपने लेफ्ट कर दिया है, प्रेजेंट आप लेट हैं, कोशिश करिए 9 बजे आने की, ठीक है। रिकॉर्डेड देख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट चीजें बताई हैं आज, दोबारा ज्वाइन कर लीजिएगा। विक्रम गए हैं ऑप्शन नंबर डी के साथ। चलिएगा सॉल्व करिए जल्दी से सभी लोग। सुमंत गए हैं ऑप्शन नंबर ई के साथ, अमित ई, बबीता ई, सभी लोग ई जवाब कर रहे हैं, नन ऑफ दीज। ओके चलिए सॉल्व करा जाए फिर क्वेश्चन को। Mohan walk 30 metres toward south, ठीक है, मोहन जो है 30 मीटर साउथ की तरफ चला। Took a left turn, left का मतलब नॉर्थ में आपका राइट ये होता है, तो ये आपका लेफ्ट हो जाएगा, यानी उसने किधर लिया, ठीक है, इधर चला वो लेफ्ट की तरफ, ठीक है, 50, ओके हाँ जी 50, took a left turn and walk 15 metre, 15 metre चला वो, ठीक है, चलो ये 15 हो गया।
He then took a right turn. अब उसने क्या किया, उसने राइट टर्न लिया। राइट टर्न का मतलब अब देखो इस डायरेक्शन में तो राइट टर्न इधर होगा, और वो कितना चला, अब वो 20 मीटर चला, ठीक हो गया। He again took a right turn, फिर से उसने राइट लिया, तो जब वो साउथ डायरेक्शन में है तो उसका राइट किधर होगा, उसका राइट इधर होगा, और वो फिर से 15 मीटर चला, यानी एग्जैक्टली यहाँ पे इस पॉइंट के यहाँ पे सीधा 15 मीटर चला। How far is he from the starting point? Guys देखो यहाँ पे वो था, ये उसका इनिशियल पॉइंट था, ठीक है, ये 30 हो गया, वो यहाँ पर है, तो सीधी दूरी यहाँ तक इसकी कितनी हो जाएगी, 30 और 20 50 हो जाएगी, जो कि यहाँ पे नहीं है, तो नन ऑफ दीज आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्लियर हो गया। चलो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 6 की तरफ। बहुत बढ़िया, सभी लोगों ने सही आंसर किया है, वेल डन। प्रियंका लेट हो गई हैं आप, ठीक है, देख लीजिएगा पहले, अ, क्लास को बाद में, मतलब जो शुरू का छूटा हुआ है आधा घंटा आपका। अगला question guys, Nishu starting from a fixed point goes 15 kilometer towards north and then after turning to his right he goes 15 kilometer. Then he goes 10, 15 and 15 meters after turning to his left each time. How far is he from his starting point? Nishu एक निश्चित बिंदु से शुरू होकर 15 किलोमीटर उत्तर की ओर जाती है और फिर अपने दाईं ओर मुड़ने के बाद वह 15 किलोमीटर जाती है। फिर वह हर बार बाईं ओर मुड़ने के बाद 10, 15 और 15 मीटर जाती है। वह अपने शुरुआती बिंदु से कितना दूर है ये आपको निकालना है। चलो जल्दी से बताओ भाई, देखते हैं कौन करता है आंसर सही और पहले। बबीता गई है ऑप्शन नंबर ए के साथ, यानी 5 metres. B, Sumant B, Amit B, okay, बाकी लोग जल्दी से बताओ।
चलो भाई अलग अलग आंसर्स आ रहे हैं तो हम सॉल्व कर देते हैं फिर क्वेश्चन को। Nishu starting from a fix point goes 15 kilometre towards north, ठीक है, नॉर्थ की तरफ चलना है 15 किलोमीटर, ठीक हो गया। And then after turning to his right he goes, she goes होना चाहिए था यहाँ पे, चलो जो भी है, 15 किलोमीटर, फिर से 15 चली, ठीक है। Then he, he goes या she goes 10, 15 and 15 metres turning to his left each time. अब देखो इधर जब हम, अ, इस तरफ डायरेक्शन कर रहे हैं नॉर्थ राइट, ठीक है, लेफ्ट में जब वो चली है फिर से हर बार लेफ्ट टर्न लिया है और 10 15 15 चली है, तो पहले लेफ्ट में 10, ठीक है, फिर उसके बाद दूसरे लेफ्ट में फिर 15, यानी बिल्कुल इस पॉइंट पे, और फिर जो है 15। अब ये 10 हो गया, ये 10 है ना यहाँ तक, फिर यहाँ से लेके यहाँ तक आपका क्या होगा 15 होगा पूरा का पूरा, यानी ये 5 हो जाएगा और नीचे कितना बचा 10 बचा, ठीक हो गया। यानी इस पॉइंट पे अब वहाँ पर है वो, ठीक है। इनिशियल पॉइंट क्या था, इनिशियल पॉइंट आपका ये था, यानी how far from his starting point 10 kilometre, ठीक है, मिस्टेक कोई बात नहीं, ठीक है, 10 किलोमीटर सबको समझ में आ गया होगा, कोई डाउट तो नहीं होना चाहिए। यहाँ से वो चलना शुरू किया उसने और यहाँ से फिर वो 15 यहाँ गई, बाएँ लेने के बाद 10, 15 और 15, तो 10 तो यहाँ तक हो गया, 15 यहाँ तक हो गया, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर 8 जल्दी से, come on guys, question number 8 करने की कोशिश करिए सॉल्व जल्दी से। कोई बात नहीं भाई, गलतियाँ तो होती हैं, गलतियाँ होनी चाहिए, बट यहाँ होनी चाहिए, एग्जाम में नहीं होनी चाहिए, ठीक है। बी, ओके, बी का मतलब है 5 किलोमीटर वेस्ट। देखते हैं सभी लोग गाइस, जल्दी से करो आंसर, तो क्वेश्चन सॉल्व करिए। 5 किलोमीटर, ओके, डी, बहुत डिफरेंट आंसर आ रहा है, समय बहुत लग रहा है भाई, क्या हो गया, समय क्यों लग रहा है इतना?
चलो मैं सॉल्व कर देता हूँ। Anjali goes 12 kilometer towards north and uh, from a fixed point and then she goes 8 kilometer towards south from there. In the end, uh, she goes 3 kilometer towards east. How far and in what direction is she from her starting point? Anjali एक निश्चित बिंदु से उत्तर की ओर 12 किलोमीटर जाती है और फिर वह वहां से 8 किलोमीटर दक्षिण की ओर जाती है। अंत में वह 3 किलोमीटर पूर्व की ओर जाती है। वह अपने शुरुआती बिंदु से कितनी दूर और किस दिशा में है, आपसे ये पूछ रहा है क्वेश्चन। तो 12 किलोमीटर किधर, नॉर्थ की तरफ। तो मान लेते हैं अंजलि का स्टार्टिंग पॉइंट ये है, यहां से ऊपर चली गई 12 किलोमीटर, ठीक है। फिर उसके बाद and she goes 8 kilometre toward south from there. अब वो यहां से साउथ की तरफ जा रही है, यानी यहां से वो इसी रोड पे वापस आ रही है पीछे मुड़ के। तो भाई 12 किलोमीटर 8 किलोमीटर आई है, तो 12 के वापस जब वो आ रही है, ऐसे ऐसे आ रही है, तो मान लेते हैं कि 8 किलोमीटर यहां तक पहुंची है वो, तो बचा कितना यहाँ पे नीचे, 4 बच गया, ठीक हो गया। फिर उसके बाद क्या बोल रहा है, in the end and she goes 3 kilometres towards east, यानी यहां से फिर वो 3 किलोमीटर ईस्ट की तरफ चली गई, ठीक है। How far and in what direction is she from her starting point, वो अपने स्टार्टिंग पॉइंट से कितनी दूरी पर है, स्टार्टिंग पॉइंट कहाँ है, ये है, और यहाँ पर वो है, तो दूरी आपसे पूछी गई है, यानी पाइथागोरस थ्योरम का आप इस्तेमाल करेंगे अब, है ना। ये 90 हो गया, मैंने ऐसे फिगर बनाया था ना, तो इस फिगर को उल्टा कर दिया, ऐसे बना दिया, कोई दिक्कत नहीं है, ये 90 हो गया, ठीक है। तो भाई क्या हो जाएगा, इसको निकालने के लिए इसका स्क्वायर, यानी इसको ए मान लेते हैं, 3 का स्क्वायर धन 4 का स्क्वायर, 3 का स्क्वायर 9, 4 का स्क्वायर, ओके, 4 का स्क्वायर 16, तो ए स्क्वायर इक्वल टू हो गया 16 और 9 25, और ए बराबर हो गया 5, यानी जो ये वाली दूरी आ गई वो 5 हो गई, ठीक है। अब वो क्या पूछ रहा है कि भाई किस दिशा में है, ये कौन सी दिशा है, ये आपकी नॉर्थ ईस्ट दिशा यानी उत्तर पूर्व दिशा हो गई, ये वाली, ये वाली दिशा है ना, यानी north east 5 kilometre, option number D. Vikram कह रहे हैं कुछ, सर साउथ में क्या मिल रहा है, सब क्वेश्चन में साउथ में ही जाते हैं सब। साउथ में शांति है, साउथ इंडिया बहुत ही अच्छी जगह है, ठीक है। सारे स्टार्टअप, सारी बड़ी-बड़ी कंपनियां सब साउथ में हैं, एजुकेशन सबसे ज्यादा साउथ में है, इसीलिए सब साउथ की तरफ भाग रहे हैं, ठीक है विक्रम। हाँ जी, चलिए क्वेश्चन नंबर 9 की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 9 आपके सामने है। अच्छा, साउथ की मूवीज भी तो बहुत अच्छी होती हैं, इसीलिए सब लोग साउथ की तरफ जा रहे हैं। होती नहीं होती हैं अच्छी साउथ की मूवीज? चलो सॉल्व करो।
Ritu goes 30 kilometre from our north. Sir बीच बीच में वीडियो फ्लक्चुएट हो रहा है, यहाँ तो सब ठीक है अर्चना, हो सकता है कुछ प्रॉब्लम हो रहा हो, हो जाता है। सुमन, सुमन पूछ रहे हैं स्टार्टिंग पॉइंट साउथ है ना, स्टार्टिंग पॉइंट कौन सा स्टार्टिंग पॉइंट? अच्छा इस क्वेश्चन में Ritu goes 30 kilometre towards north from a fix point, then after turning his right, her right she goes 15, after this she goes 30 और how far and in what direction is she from her starting point? करना पड़ेगा सुमंत, बी के साथ जा रहे हैं सभी लोग, करें सॉल्व फिर इसको। Ritu goes 30 kilometre towards north from a fix point, ठीक है, ये है एक फिक्स पॉइंट, यहाँ से रितु चल पड़ी है 30 किलोमीटर नॉर्थ की तरफ, ठीक है। एट्थ क्वेश्चन में पूछ रहे हैं सुमंत, ओके सुमंत का डाउट पहले क्लियर कर देते हैं। सुमंत ने क्या पूछा था कि सर स्टार्टिंग पॉइंट साउथ में है, आ, नहीं देखो क्या पूछा गया था ना कि जो श-, वह अपने शुरुआती बिंदु से कितनी दूर और किस दिशा में है, इस बिंदु से, शुरुआती बिंदु तो उसका ये है, स्टार्टिंग पॉइंट बिल्कुल साउथ है, शुरुआती बिंदु से, शुरुआती बिंदु से पूछा था। बिल्कुल बिल्कुल सुमंत, मैं आपके एट्थ की तरफ ही आया हूं। आपसे पूछा गया था कि फ्रॉम द स्टार्टिंग पॉइंट जहां पे वो अभी है वो किस डायरेक्शन में है, स्टार्टिंग पॉइंट से किस डायरेक्शन में, स्टार्टिंग पॉइंट से नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में। यदि वो बोलता कि अभी वो जहां पर है वहां से वो स्टार्टिंग पॉइंट की तरफ कौन सी डायरेक्शन है, तो आपका क्वेश्चन उल्टा हो जाता। ठीक है सुमंत, क्लियर है, समझ में आया? स्टार्टिंग पॉइंट से किस डायरेक्शन में ये पूछा गया है। मान लेते हैं आप यहाँ खड़े हैं और आप यहाँ पे आपको जाना था, तो आपसे पूछ रहा है कि आप जहाँ खड़े हैं वहां से ये जगह किस डायरेक्शन में है, ठीक है, तो नॉर्थ ईस्ट ही हुआ। ठीक है, चलो अभी क्वेश्चन था 30 kilometre north, then after turning to a right, right का मतलब इधर she goes 15 kilometre. अब देखो 15 30 से बड़ा हो गया, 30 को थोड़ा सा और बड़ा कर देते हैं, ठीक है। चलो फिर after this she goes 30 kilometre after turning to her right. अब भाई इसके बाद फिर राइट लिया और फिर से 30 किलोमीटर चली है वो, तो ये 30 हो गया, ठीक है। How far and in which what direction is she from her starting point, ये है और ये है। अब देखिए वही वाली बात है सुमन जो पिछ-, पिछले क्वेश्चन में थी कि वो अपने स्टार्टिंग पॉइंट से किस डायरेक्शन में है, स्टार्टिंग पॉइंट से किस डायरेक्शन में है, स्टार्टिंग पॉइंट से किस डायरेक्शन में है, ईस्ट डायरेक्शन में है, है ना, यानी पूर्व दिशा में है, और कितनी, 15, यानी 15 ईस्ट, ऑप्शन नंबर बी आंसर है, ठीक है। सेम था जो आपका डाउट था क्वेश्चन नंबर 8 के लिए, सेम क्वेश्चन था, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, सही का, काफी लोगों ने सही आंसर किया, सभी लोग कोशिश करें सही आंसर करने की। क्वेश्चन नंबर 10 आपके सामने है, जल्दी से सॉल्व करिए। चलिए क्वेश्चन नंबर 10 क्विकली। डी, अमित गए हैं ऑप्शन नंबर डी के साथ, बबीता गई हैं ऑप्शन नंबर डी के साथ। चलिए भाई सभी लोग ऑप्शन नंबर डी आंसर बता रहे हैं, हम कर देते हैं सॉल्व क्वेश्चन को। Neha goes 5 kilometer towards east from a fixed point N and then 35 kilometer after turning to her left. Again she goes 10 kilometer after turning to her right. After this she goes 35 kilometer after turning to her right. How far is she from N? ठीक है, Neha goes 5 kilometer towards east from a fixed point N. एक फिक्स पॉइंट है एन, ठीक है, यहां से नेहा जी चल रही हैं इधर 5 किलोमीटर चली, ठीक है, ईस्ट की तरफ यानी पूर्व दिशा की तरफ। फिर उसके बाद N and 35 kilometre after turning left, left किधर होगा, लेफ्ट इधर होगा, और इधर 35 किलोमीटर चलने के बाद पैंतीस, 35 किलोमीटर चली हैं। Again she goes 10 kilometre after turning right, अब इधर से राइट इधर हो जाएगा, कितना, 10 किलोमीटर मात्र। After this she goes 35 kilometre right, भाई फिर से वो कहाँ पहुंच गई हैं, यहां पहुंच गई हैं 35 किलोमीटर चलने के बाद। How far is she from the N, वो एन से कितनी दूरी पर है, एन से वो है 5 और ये कितना है 10, यानी 10 और प्लस 5 कितना हो गया 15, यानी option number D. Everyone well done, बहुत बढ़िया, ठीक है, वेरी गुड, बहुत अच्छा चल रहा है, सभी लोग समझ रहे हैं क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल सही सही कर रहे हैं, ठीक है। चलो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 11 आपके सामने है, जल्दी से सॉल्व करिए।
अमित गए हैं ऑप्शन नंबर बी के साथ। ओके, सुमन का भी आंसर आया है ऑप्शन नंबर बी, यानी 50 मीटर पश्चिम की तरफ, राइट। चलो ओके, बबीता का आंसर, अच्छा बबीता डी, गलती से डी लिख दिया मुझे लग रहा है। हाँ जी, बी आंसर आ रहा है सभी का। ओके विक्रम, बहुत देर से आप आंसर नहीं कर रहे हैं। विक्रम, नितिन, फिर आ, बहुत लोग थे। प्रियंका, आपने फिर क्लास छोड़ दी है क्या? नेहा, अर्चना, आंसर करो भाई, क्यों नहीं कर रहे हो आंसर? अर्चना का आंसर आ गया था बी। ओके, सभी लोग आंसर करिए। हे Hemant walked 40 meters facing towards north. From there he walked 50 meters after turning to his left. After his he walked 40 meters after turning to his left. How far and in which what direction is he now from his starting point? ठीक है, हेमंत उत्तर की ओर मुंह करके 40 मीटर तक चला, वहां से वह बाईं ओर मुड़कर 50 मीटर तक चला। इसके बाद वह अपने बाईं मुड़ने के बाद 40 मीटर तक चला। वह अपने शुरुआती बिंदु से अब कितनी और किस दिशा में है? ठीक है, अब नॉर्थ की तरफ वो चल रहा है, कितना चला नॉर्थ की तरफ? 40 चला, ठीक हो गया। He walked 50 turning to his left, left मुड़ा और कितना चला? 50 चला। आफ्टर दिस ही वॉक्ड 40, फिर लेफ्ट मुड़ा भैया, फिर 40, यानी जिस जगह पे था उसी पॉइंट के एकदम पैरेलल में पहुंच गया। ठीक है, how far and he in what direction, कितना दूर है भाई? 50 मीटर दूर है। किस डायरेक्शन में है, कौन सी डायरेक्शन में है स्टार्टिंग पॉइंट से? वेस्ट डायरेक्शन में है, यानी बी ऑप्शन होगा, ऑप्शन नंबर बी, 50 मीटर और वेस्ट। सर मैंने भी कर दिया आंसर, बिल्कुल नेहा वेल डन, बहुत बढ़िया। ठीक है, अच्छा लगता है इस तरीके से आंसर आप लोग किया करो। क्लास में जितना एंगेज रहोगे उतना आपको भी पढ़ने में मजा आएगा और मुझे भी पढ़ाने में मजा आएगा। ठीक है, चलो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ आपके सामने है, जल्दी से सॉल्व करिए।
चलिए जल्दी सभी लोग आंसर करिए क्विकली। थोड़ा सा टफ हो सकता है मुझे लग रहा है ना, कोई दिक्कत नहीं। डी यानी पाँच किलोमीटर, ओके। और कोई, कोई डाउट है, नहीं हो रहा है तो बताएँ कमेंट सेक्शन में, मैं सॉल्व करवा दूँगा। सी, अर्चना कह रही है सी यानी दो किलोमीटर। अमित कह रहे हैं E, none of these. Now I have to solve this question because there are lot of different answers, because I, uh, so I have to solve this question. Okay guys, no problem. Uh, Rohit goes 7 kilometer towards southeast from his house. Then he goes 14 kilometer turning to west. After this he goes 7 kilometer towards northwest and in the end he goes 9 kilometer towards east. How far is he from his house? Rohit अपने घर से दक्षिण पूर्व की ओर 7 किलोमीटर दूर जाता है, फिर वह 14 किलोमीटर पश्चिम की ओर जाता है, इसके बाद वह उत्तर पश्चिम की ओर 7 किलोमीटर जाता है और अंत में वह 9 किलोमीटर पूर्व की ओर जाता है। वह अपने घर से कितनी दूरी पर है? ठीक है, चलो Rohit goes 7 kilometre towards south east. जरा याद करो डायरेक्शन, याद करो वो कुर्बानी, ठीक है। चलो नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट, ठीक। तो साउथ ईस्ट, साउथ ईस्ट क्या है? ये है, ठीक है, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, हाँ सही तो है, ठीक है। तो साउथ ईस्ट ये है, यानी वो साउथ ईस्ट चला अपने घर से, मान लेते हैं कि ये उसका घर है, यहाँ से वो इधर चला 7, ठीक है। चलो अच्छा 7 चल गया वो, ठीक है। फिर then he goes 14 kilometre towards west, यहाँ से वो 14 किलोमीटर की दूरी पर चलता है, 14 kilometre. After this he goes 7 kilometre towards north west. North west का मतलब ये वाली डायरेक्शन, यानी ऐसे फिर से वो 7 चला, यानी ये क्या बन रहा है, इसको यदि कोई मैथ वाला है तो इसको पैरेललोग्राम कहते हैं, ठीक है।
हिंदी में तो पता नहीं क्या कहते हैं, इंग्लिश में तो पैरेललोग्राम कहते हैं, ठीक। फिर उसके बाद and he goes to 9 kilometre east, फिर वो 9 किलोमीटर ईस्ट की तरफ चल रहा है, तो ये पूरा का पूरा यदि 14 है तो ये आपका 9 हो जाएगा, और यहाँ से जो यहाँ तक की दूरी होगी वो आपसे पूछी गई है, वो दूरी कितनी हो जाएगी, वो दूरी यानी यहाँ से यहाँ से दूरी 14 माइनस 9 यानी 5 हो जाएगी, ठीक है। How far is from his home, 5, यानी ऑप्शन नंबर डी। बिल्कुल सभी का आंसर बिल्कुल सही है। जिन लोगों ने गलत किया है कोई दिक्कत नहीं, थोड़ा सा अलग क्वेश्चन था तो घबराने वाली और टेंशन लेने वाली कोई भी बात नहीं है, जस्ट रिलैक्स, गलतियाँ होती हैं तभी आप सीखेंगे। यस, पैरेललोग्राम फॉर्मेशन, इसको पैरेललोग्राम कहते हैं इंग्लिश में। पैरेलल लाइन है ना, देखो ये दोनों समांतर है एक दूसरे के, हिंदी में समांतर कहते हैं, पैरेललोग्राम को क्या कहते हैं मुझे नहीं पता, ठीक है, ये दोनों भी पैरेलल है, ठीक है। चलो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 13 की तरफ। Manisha stops after going 10 kilometres towards west from her office. चलो भाई करो, सॉल्व करो, मैं क्यों पढ़ रहा हूं पहले, पहले तो आपको सॉल्व करना चाहिए। कोई बात नहीं दीपा, मिस्टेक्स होंगी, गलतियां होंगी और गलतियां करने से ही सीखोगे आप, कोई प्रॉब्लम नहीं है, करो गलतियां, नो प्रॉब्लम। प्रणाम सर, प्रणाम। आप बहुत लेट आते हैं, क्या बोलते हैं विक्रम बता रहे हैं समलंब, ओके समलंब कहते हैं भाई पैरेललोग्राम को हिंदी में। आप हमेशा लेट ज्वाइन करते हैं सर, अच्छा रिकॉर्डेड तो नहीं देखते हैं। चलिए भाई जल्दी से क्वेश्चन को सॉल्व करिए, क्वेश्चन नंबर 13। समांतर चतुर्भुज कहते हैं, ओके समांतर चतुर्भुज कहते हैं हिंदी में भाई, अंकित सर ने बता दिया सही सही। चलिए ऑप्शन नंबर ई के साथ गए हैं सुमंत, यानी नन ऑफ these, okay. हाँ जी सभी लोग आंसर करिए, क्या हो गया? बबीता भी गई हैं ऑप्शन नंबर ई के साथ। जहां पे नन ऑफ these आता है ना वहां पे दोबारा सॉल्व करना होता है ना। हाँ यार गलत तो नहीं हो गया, नन ऑफ these कैसे हो गया आंसर? चलो पहले सॉल्व करो। डी 14 किलोमीटर, ओके नितिन कह रहे हैं option number D. Ankit sir कैसे हैं आप?
ओके, ई आ गया एक और आंसर अर्चना का। चलिए भाई सॉल्व करते हैं, ठीक है, no problem. Manisha stops her, uh, after going 10 kilometre toward west from her office, ठीक है। ये मान लेते हैं मनीषा जी का ऑफिस है और यहाँ से वेस्ट की तरफ चल रहे हैं, ठीक है, कितना, 10 किलोमीटर, 10 किलोमीटर वो रुक गई हैं। Then she goes 8 kilometre turning to her left. Left का मतलब इधर नीचे मुड़ना, और नीचे वो कितना आई है, 8 आई है, इसको थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं हम 10 को, ठीक है, चलो okay. After this she goes 4 kilometre turning to her left. इसके बाद वो 4 किलोमीटर और लेफ्ट चली है। अब लेफ्ट का मतलब क्या है भाई, लेफ्ट का मतलब इधर है 4 किलोमीटर, ठीक है। How far is she from her office, वो अपने ऑफिस से कितनी दूरी पर है, ठीक है। अब यहाँ पे थोड़ा सा क्वेश्चन आपको परेशान कर सकता है। चलो यहाँ पे क्वेश्चन कैसे परेशान कर सकता है, क्वेश्चन इस तरीके से परेशान कर सकता है कि यदि ये आपका 4 है तो आपको क्या निकालनी है, दूरी पूछी गई है, यानी आपको ये डिस्टेंस निकालनी है। अब ये डिस्टेंस आप कैसे निकालोगे भाई, यहाँ से इसको मिलाना पड़ेगा आपको, ये आपका 8 हो जाएगा इसके बराबर, और ये यदि यहाँ से यहाँ तक 4 है और ये पूरा 10 है तो ये 6 हो जाएगा, ठीक है, समझ में आया। आपको फिर से पाइथागोरस प्रमेय यानी पाइथागोरस थ्योरम लगानी पड़ेगी, जो यदि हम इसको ए मान लेंगे तो ए स्क्वायर यानी ए का वर्ग बराबर हो जाएगा 8 का वर्ग यानी 8 square is 64 plus six six are thirty six. तो जो ए का मान आएगा वो आएगा कितना, अंडररूट के अंदर 100 यानी 100, और जो ए की वैल्यू आएगी वो 10 आ जाएगी, 10 किलोमीटर आ जाएगी, है ना। तो क्या 10 किलोमीटर जैसा कोई ऑप्शन आपको दिख रहा है? नहीं दिख रहा है, नन ऑफ दिस, ठीक है। अब एक नन ऑफ दिस का बहुत अच्छा कंसेप्ट है। क्या कंसेप्ट है? एक छोटी सी स्टोरी ये होती है, हर एस्पिरेंट चाहे वो किसी भी, अ, स्ट्रीम का हो, बैंकिंग का हो, एसएससी का हो या, अ, अ, टीचिंग का एस्पिरेंट हो, जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहा है, नन ऑफ दिस का एक लाइक मतलब एक परेशानी सा ऑप्शन है, वो परेशान करने वाला ऑप्शन है। होता क्या है, जब भी नन ऑफ दीज आपका ऑप्शन आता है कि मतलब कोई भी एक मैच नहीं कर रहा है, तो आपको लगता है कि यार ये तो मेरे से गलत हो गया, अब मुझे दोबारा सॉल्व करना पड़ेगा, ठीक है। यही तो होता है, है ना, यही आपसे होता है कि भाई नन ऑफ दीज का मतलब है कि मैंने कहीं गलती की है, मुझे दोबारा सॉल्व करना पड़ेगा, ठीक है। पहला पॉइंट, पहला पॉइंट यह है कि आपको अपने ऊपर इतना 100% कॉन्फिडेंट होना चाहिए, कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि आप गलती नहीं कर रहे हैं, है ना। क्यों? क्योंकि नन ऑफ दीज भी आपको एक नंबर दिला रहा है, है ना, एक नंबर दिला रहा है नन ऑफ दीज भी। हाँ, मैं मानता हूं कि थोड़ा सा कंफ्यूजन रह जाता है कि हाँ शायद मुझसे कोई गलती रह गई हो, लेकिन एक्सक्यूज मी, इस कदर आपको प्रैक्टिस करनी है, इस लेवल की आपको प्रैक्टिस करनी है कि नन ऑफ दीज आ रहा है तो सीधे टिक करके आगे बढ़ा जाए, यदि समय की कमी है तो, ठीक है।
समझ में आया? और उसको आप होल्ड पे रखना चाहें, रिव्यू पे रखना चाहें तो उसको स्किप कर दें, उसको पेंसिल से भर लें और बाद में एक बार देख लें चेक करके, ठीक है, जब आपके पास टाइम बच जाए। समझ में आ गया? चलो बहुत बढ़िया। अब देखो डायरेक्शन में तो इतने ही क्वेश्चंस थे, डायरेक्शन में मैं ज्यादा क्वेश्चन, आज 13 क्वेश्चन थे, एक घंटे का मेरा आइडिया था। अब जो मैंने आपको टेलीग्राम चैनल पे सिलोजिज्म के क्वेश्चन दिए थे, मुझे उम्मीद है कि वो ज्यादा लोगों ने सॉल्व नहीं किए हैं, तो आप लोग सिर्फ एक मिनट के लिए स्क्रीन पर रुकेंगे, जाएगा कोई नहीं, ठीक है। सिलोजिज्म के 10 क्वेश्चन और करेंगे हम लोग आज। हम लोगों ने उस दिन 20 क्वेश्चन कर लिए थे, 21 से हम लोग आज फिर स्टार्ट करेंगे, कोई नहीं जाएगा क्लास छोड़ के, ठीक है। प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी है। और देखिए ये गलत बात है, टेलीग्राम पे भी मैंने आपको भेजा हुआ है पीडीएफ पूरा, तो आपको सॉल्व करना चाहिए, ठीक है। तो आप लोग बस 2 मिनट के लिए स्क्रीन पे रुकेंगे, उसके बाद आपके सामने मैं दोबारा आऊंगा, 2 मिनट भी पूरा नहीं लगेगा, उसी सेट के साथ जो मैंने आपको टेलीग्राम पे भेजा था, ठीक है। Just wait, wait for a minute guys. Okay guys, I am back. और विक्रम की रिक्वेस्ट आई है कि सर 10, लास्ट के 10 कराओ, बिकॉज मैंने 25 से 35 तक कर लिया है। विक्रम मैंने आपका मैसेज पढ़ लिया था, आपका कमेंट पढ़ लिया था, इसीलिए मैंने 36 से ही शुरू किया है, बिकॉज आपने यदि सॉल्व किया है तो उसका आपको फायदा भी होना चाहिए, ठीक है। तो मैंने 36 से ही शुरू किया है। ओके चलिए, तो मैं जरा एडजस्ट कर लूं चीजों को, उसके बाद शुरू करते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन 36, some questions are answer, some answers are explanation, ठीक है। सम, ओके गाइस वेट, हाँ ये क्या हो गया, पेन नहीं चल रहा है भाई, एक सेकेंड। ओके ठीक है, अब ठीक है, एक मिनट दीजिएगा, ठीक है, कुछ प्रॉब्लम कर रहा है भाई ये। Wait a minute guys, I am making it correct.
Okay, now it's fine, I hope so. Yes, right, it's fine now. Okay, no question is answer, ठीक है, नो क्वेश्चन इज आंसर, ठीक है। All some answers are explanation, all, uh, explanation are lengthy and no lengthy is summary, ठीक है। चलो भाई जल्दी से, no explanation is summary, no explanation is summary बिल्कुल सही होगा। क्यों? क्योंकि कोई भी लेंदी जो है, अ, अ, समरी नहीं है और लेंदी के अंदर पूरा का पूरा ई आता है यानी एक्सप्लेनेशन आता है, तो नो एक्सप्लेनेशन इज समरी बिल्कुल सही होगा, ठीक है। चलो अगला, some lengthy are answers, some lengthy are answers, तो सम लेंदी आर आंसर्स बिल्कुल सम लेंदी आंसर के अंदर आ रहा है, तो ये भी आपका सही होगा। Some answers are not summary, some answers, some answers are not summary, ऐसा कुछ हमसे नहीं कहा गया है, तो इसका मतलब ऑन डी क्यों बताया भाई सारे, some answer are not summary, some answers ये वाले जो आंसर हैं नॉट समरी, बिल्कुल सही, राइट, तीनों सही होंगे, तीनों सही होंगे, well done guys. Option number D आपका सही होगा, all conclusion follows, well done all of you, बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर 37 आपके सामने है, चलिए सॉल्व करिए जल्दी से, क्विकली, कुछ सेकंड का आपको समय दिया जा रहा है, जल्दी से क्वेश्चन नंबर 37 को सॉल्व करिए और फिर मुझे आंसर बताइए और फिर मैं बताता हूँ, ठीक है, कैसे करना है। क्वेश्चन नंबर 37 क्विकली, जल्दी से, जो भी लोग लाइव हैं जल्दी से सॉल्व करिए। अंकित सर का कमेंट आया, आपने पूछ लिया तो और अच्छा हो गया, ओहो क्या बात कर दी। चलिए भाई जल्दी से क्वेश्चन नंबर 37 सॉल्व करिए क्विक। सिलोजिज्म की प्रैक्टिस करिए, दो नंबर ना कटने नहीं चाहिए, हालाँकि कोई नंबर नहीं कटना चाहिए वैसे तो, लेकिन ये इतना आसान होता है एक बार सीखने के बाद तो एक भी नंबर आपका नहीं कटना चाहिए। जल्दी से प्रैक्टिस जितना करेंगे उतना अच्छा है। If I am giving you the time then you should do more and more practice. Okay guys, do it fast, give me the answer. Option number E यानी आइदर, ओके मेरे पीछे छुप गया है शायद ऑप्शन नंबर ई, तो मैं थोड़ा सा इसको छोटा कर देता हूँ, ठीक है। अब आपको दिख रहा होगा मेरे ख्याल से option number E. Option number E है आइदर कंक्लूजन 1 और थर्ड फॉलोज एंड कंक्लूजन सेकंड फॉलोज। क्या बात, कोई आंसर नहीं आया अभी तक। चलिए मैं सॉल्व कर दूँ। Some stars are planet, some stars are planet, all planet are comets, ठीक है। फिर नो कॉमेट्स आर एस्ट्रॉइड्स, ठीक है, comet, no comet are asteroids यानी ए हो गया। सम एस्ट्रॉइड्स आर एक्लिप्स, चलो ठीक हो गया।
Some A R S, some A R S कोई संबंध नहीं है, ठीक है। Some E being C is a possibility, some E being C है ना, बिल्कुल पॉसिबिलिटी तो है, बिल्कुल है। सम एंड नो में आइदर की कंडीशन लगेगी ना, पूछ सॉरी आइदर और हो सकता है, हो सकता है। सम और नो में बिल्कुल लगेगी, बिल्कुल लगेगी बबीता, सम और नो में बिल्कुल लगेगी आइदर की कंडीशन, ठीक है। तो some eclipse being comet is a possibility, तो सम भैया सम तो हो सकता है, इसमें ये वाला पार्ट नहीं है, इसको यदि हम यहाँ जोड़ें तो कोई स्टेटमेंट चेंज नहीं होगा, तो ये सही होगा इसका मतलब। फिर no asteroid is star, no asteroid star कोई संबंध नहीं है, क्योंकि दोनों गलत हैं तो हमारा आइदर वाला फॉलो लग सकता है, फॉलो कर सकता है। तो एस्ट्रॉइड और स्टार भी सेम है और सम और नो का केस भी लगता है आपका, ठीक है। तीन केस मैंने आपको बताए थे, कौन कौन से, some plus no, some plus some not, ठीक है, और ऑल प्लस सम नॉट, ठीक है। और कौन सा केस नहीं होगा आइदर और वाला, ऑल प्लस नो का केस आइदर और में फॉलो नहीं करेगा, बाकी ये तीनों फॉलो करेंगे। तो सम और नो का केस फॉलो करेगा, सेकंड वाला फॉलो कर रहा है, यानी आइदर कंक्लूजन वन और third follows and conclusion second तो फॉलो करता ही करता है, ठीक है। सबको समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है, सबको क्लियर है? एक बार मुझे कंफर्म कर दो गाइस कि हाँ समझ में आ रहा है, है ना, जरूरी है ये चीज आप लोगों के लिए और मेरे लिए जानना कि समझ में आ रहा है, ठीक है। चलो करो क्वेश्चन नंबर 38 सॉल्व करिए क्विकली, जल्दी से। क्वेश्चन नंबर 38, मुझे लग रही थी वीकनेस और पढ़ाते हुए ऐसा होता है कि वीकनेस सारी गायब हो जाती है, मन लगना चाहिए काम में, ठीक है। सेकंड कंक्लूजन वाला बताना है अमित को, ओके अमित, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 38 कर लीजिए, फिर 37 में हम दोबारा स्विच करेंगे और उसको आपको सेकंड वाला समझाएँगे, ठीक है। Sir I shall want to talk with you, I have, okay Nitin, uh, okay okay, you can talk to me on Telegram, okay, just go, uh, after watching this video, you can go in the description, okay, there you will get the Telegram link, join the channel and you can talk to me there. Please, uh, direct message me on the in, on Telegram, I'll share the number. I think in a lesson I have also shared my number. कुछ लोगों ने मुझे कॉल भी किया था उस नंबर पे, मैं शेयर कर चुका हूँ एक बार अपना नंबर, ठीक है, <laughs> बार बार नहीं कर सकता, तो आप आप मुझे टेलीग्राम पे डीएम कर देना, मैं आपको नंबर दे दूँगा, बात कर लेंगे आपसे, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलिए, बबीता ने कहा है ऑप्शन नंबर ए, विक्रम भी कह रहे हैं ऑप्शन नंबर ए।
Welcome. Okay guys, let's solve this question. Some companies are industries, some companies are industries, some industries are primary, all primary are services. ठीक है, ऑल सर्विसेज, ओके थोड़ा सा यहाँ पे फिगर गलत हो गया है, गलत नहीं हो गया, थोड़ा सा डिसबैलेंस टाइप का हो गया है। ऑल सर्विसेज आर सेकेंडरी, ठीक हो गया। चलो अब all companies being primary is a possibility, है ना, पॉसिबिलिटी बोला गया, all companies being primary, all companies being primary बिल्कुल हो सकता है। यदि सारी कंपनी को हम प्राइमरी के अंदर ले आए तो क्या और कोई स्टेटमेंट चेंज होगा? नहीं होगा चेंज, है ना, कोई चेंज नहीं होगा, तो इसका मतलब ये सही होगा, पॉसिबल है कि हम पी को, सी को पी के अंदर ले आए, ठीक है। फिर all services are not primary. अब देखो क्योंकि सारे स्टेटमेंट पॉजिटिव हैं, तो मैंने जिस दिन आपको सिलॉग बताया था, यदि सारे स्टेटमेंट पॉजिटिव है तो नेगेटिव कंक्लूजन का तो कोई मतलब ही नहीं होता है, ठीक है ना, देखने की जरूरत ही नहीं है। हालाँकि आप यहाँ से चेक करें तब भी आपका गलत आएगा, लेकिन जब सारे स्टेटमेंट पॉजिटिव हैं तो एक भी कंक्लूजन नेगेटिव नहीं हो सकता, यानी ओनली कंक्लूजन वन फॉलोज, है ना, यानी ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। चलो अब जरा डाउट क्लियर करते हैं, किसका, किसका डाउट क्लियर करना है, कौन था? अमित। अमित का डाउट क्लियर करते हैं क्वेश्चन नंबर 37 के लिए। अमित को पॉसिबिलिटी वाले में दिक्कत है। Some eclipse being comet is a possibility. देखो अमित, पॉसिबिलिटी के केस के लिए आप सिलॉग का पहला वाला जो सेशन है उसको बहुत अच्छे से देखिएगा। दो सेशन हो गए हैं सिलॉग के जहाँ तक है, उन दोनों को अच्छे से देखिएगा, पॉसिबिलिटी का आपको क्लियर हो जाएगा। आपको पॉसिबिलिटी चेक करनी है। सम एक्लिप्स बीइंग कॉमेट, अब देखो यदि हम कुछ एक्लिप्स को कॉमेट बना दें, यानी इस फिगर को कुछ इस तरीके से ड्रॉ कर दें, है ना, बाकी स्टेटमेंट में फर्क पड़ रहा है क्या, स्टेटमेंट में कोई परिवर्तन तो नहीं होगा, तो पॉसिबिलिटी आपकी सही होगी, है ना। यानी जो भी कंक्लूजन में दिया हुआ है पॉसिबिलिटी के साथ, यदि उसको बनाने के बाद यदि स्टेटमेंट में कोई परिवर्तन नहीं होता है तो इसका मतलब पॉसिबिलिटी सही है, और यदि उसको बनाने के बाद, ड्रॉ करने के बाद स्टेटमेंट में कोई हमारा चेंजेस आ जा रहा है तो वो आपका गलत हो जाएगा, ठीक है। चलो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 39 की तरफ। 39, 39, 39, come on, question number 39, quickly guys solve करिए जल्दी से। छोड़ के क्यों चले जाते हैं क्लास, मजा नहीं आ रहा है क्या? प्रैक्टिस करनी पड़ेगी दोस्तों, प्रैक्टिस नहीं करोगे तो नहीं होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 39, चलो जल्दी से। Welcome Amit, no problem. Please watch the session of syllogism first and second, you, uh, will make clear all the things about syllogism, okay? चलो क्वेश्चन नंबर 39।
जल्दी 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 सॉल्व करिए, जल्दी जल्दी। बबीता गई है ऑप्शन नंबर बी के साथ, अर्चना गई है ऑप्शन नंबर डी के साथ। चलो जल्दी से, दोनों ही आंसर वेरिएट। अर्चना के अकॉर्डिंग ओनली सेकंड फॉलोज और बबीता के according only first follows. Okay, no problem guys, कोई ना कोई एक तो गलत होगा, लेकिन कोई बात नहीं, गलती होगी तभी सीखेंगे। चलो भाई सॉल्व करें फिर। अब बाकी लोग आंसर क्यों नहीं कर रहे हैं? No bulb is a tubelight, ठीक है, तो ये है हमारा बल्ब, कोई बल्ब जो है कभी ट्यूबलाइट वैसे भी नहीं हो सकता, ठीक है। Okay, all tubelights are chair, जो सारी की सारी ट्यूबलाइट हैं वो चेयर है, ठीक हो गया। फिर ऑल चेयर आर टेबल्स, अरे क्या हो गया, all chairs are table, T B है ना, और ये ट्यूबलाइट है तो इसको टी यू कर देते हैं, ठीक। चलो भाई क्या बोल रहा है, all tubelights are table, all tubelights are table, बिल्कुल सही है, सारी की सारी ट्यूबलाइट टेबल के अंदर आ रही हैं तो ये बिल्कुल सही है। At least some tables are chair, कम से कम, यानी some table are chair, at least का मतलब सम होता है, some tables are chair, some tables are chair, बिल्कुल दोनों सही है, ठीक है, दोनों सही है भाई। सम टेबल्स आर चेयर भी तो है, क्योंकि कुछ चेयर जो है सारे की सारी टेबल के अंदर हैं, तो सम चेयर आर टेबल भी होगा, दोनों सही होंगे, बोथ डी ऑप्शन आंसर होगा। किस किसने डी आंसर किया है? अर्चना का आंसर ही सही है। ओके, बाकी लोग बी क्यों बताए हैं? बी मतलब फर्स्ट, सेकंड क्यों नहीं फॉलो होगा? सेकंड फॉलो होगा। एटलीस्ट सम का मतलब होता है सम, पहले क्लास में बताया था, सम टेबल्स आर चेयर, बिल्कुल सम टेबल्स आर चेयर, क्यों? Because all chairs are table, all chairs are table, तो भाई कुछ ना कुछ, आ, सम टेबल आर चेयर तो है ही है, ये वाला पोर्शन कॉमन है, ठीक है। गॉट इट एवरीवन? क्योंकि ये मुझे सब लोग कंफर्म करेंगे कि समझ में आ गया, क्योंकि कई लोगों का गलत हुआ है, एक बार कंफर्म कर दो जल्दी से। चलो क्लियर है, समझ में आ गया, बता दीजिए सब लोग, क्लियर है या नहीं है? ओके चलो भाई क्वेश्चन नंबर 40 करें, 40, come on, question number 40 solve करिए जल्दी से। कल क्लास नहीं हुई थी तो 10:30 तक तो पढ़ना बनता है भाई आज, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 40, सम का डाउट था नितिन को। ओके, मैंने कहा ना नितिन पहला दूसरा देख लीजिएगा, ठीक है, समझ में आ जाएगा। 40 सॉल्व करिए। सुमंत ने क्लास छोड़ दी है मुझे लग रहा है, सुमंत नहीं है क्लास में। क्वेश्चन नंबर 40 सॉल्व करिए guys. A A A, okay, Vikram कह रहे हैं ए, अमित कह रहे हैं A. Sir I have to go, मेरे एक और क्लास है 10 से 11, I will see recorded. Okay, no problem Archana, no problem at all. Babita गई हुई है ऑप्शन ए के साथ। Thank you so much Archana ji. Okay, let's solve this problem because कई लोगों का आंसर गलत आ रहा है। ऑल स्वान्स आर पिकॉक, तो all swans are peacock, no peacock is hen, no peacock is hen, all hen are duck, all swans are duck, all swans are duck मतलब ही नहीं होता। Some ducks are peacock, some ducks are, some ducks are peacock, कोई रिलेशन नहीं, दोनों गलत है। Neither one second follow, option number A, option number A Babita और अमित का सही है, नितिन आपका गलत है, विक्रम का भी सही है। ओके, कोई बात नहीं, गलती हो रही है तो जरूर जाके सिलॉग वाले चैप्टर को देख लेना। क्वेश्चन नंबर 41 क्विकली, 10:30 तक तो पढ़ना बनता है भैया आज। क्वेश्चन नंबर 41, जब मुझे पढ़ाने में दिक्कत नहीं है तो आपको भी नहीं होनी चाहिए परेशानी, एग्जाम को बहुत टाइम नहीं है, जल्दी से। क्वेश्चन नंबर 41, अच्छा क्लास है, ओके तो ठीक है, फिर चलिए इस लास्ट क्वेश्चन को करिए, फिर छोड़ते हैं आप लोगों को, इसको करिए फिर छोड़ते हैं, ठीक है। इस क्वेश्चन को कर लीजिए क्वेश्चन नंबर 41 को, फिर जो है क्लास को एंड करते हैं, आप लोगों की दूसरी क्लासेस को डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए। ए ऑप्शन के साथ गई हैं दीपा। अभी कौन सी क्लास है वैसे?
किस प्लेटफॉर्म पर है, कौन सी क्लास है, may I know? Okay, no newspaper is magazine, no newspaper is magazine, ठीक हो गया। नॉट अ सिंगल मतलब नॉट अ सिंगल का मतलब no, no magazine is book, यानी no magazine is book, every book is a story, ठीक है। Some stories which are books, some stories which are book, some stories which are book, यानी ये वाला पोर्शन, ठीक है, आर न्यूज़पेपर एज वेल, कोई मतलब ही नहीं होता, ठीक है। चलो ओके, चलिए ठीक है। फिर no newspaper is a book, no newspaper a book, कोई मतलब नहीं है, ठीक है। अब देखो फिर उसके बाद some stories are not magazine, some stories are not magazine, some story are not magazine, बिल्कुल सही है, बिकॉज ये थोड़ी स्टोरी है जो मैगजीन नहीं है, यानी only third follows, option number A, only C three follows. Okay, बिल्कुल सही बबीता, अमित, विक्रम ई नहीं होगा क्योंकि थर्ड वाला तो फॉलो करेगा ना। Some stories are not magazine, कुछ स्टोरी ऐसी है, ये जो बी वाला पोर्शन है वो मैगजीन नहीं है, बिल्कुल सही होगा ये वाला, ठीक है गाइस, क्लियर है? क्लास आगे बढ़ाएँ या स्किप बंद करें अभी बताओ, जाना भी है कई लोगों को, सुना मैंने। कर लो यार, एक और क्वेश्चन कर लो, ठीक है, 40 सेकंड भी कर लो। जो लोग जा रहे हैं आप लोग अगली क्लास जो भी आपकी क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हैं, बाद में रिकॉर्डेड देख लीजिएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 42 सॉल्व करिए, बाकी लोग, बाकी लोग क्वेश्चन नंबर 42 सॉल्व करो। ओके विनीता, पूरी क्लास में डेढ़ घंटे बाद आपका कमेंट आया विनीता, क्या बात। चलो कंटिन्यू करते हैं। ओके बिल्कुल दीपा, आप जा सकती हैं वहां पढ़ने, आप इसको बाद में देख लीजिएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। क्वेश्चन नंबर 42, जल्दी से आंसर बताइए सभी लोग। साढ़े दस तक ही कराऊंगा मैं क्लास, उससे ऊपर नहीं कराऊंगा, ठीक है, 7 मिनट और करवाऊंगा, डोंट वरी। जो लोग कंटिन्यू करने के लिए कह रहे हैं उनको भी नुकसान नहीं होना चाहिए। क्या बात भाई, आंसर क्यों नहीं आ रहा है, इतना टफ क्वेश्चन है क्या? अमित का आंसर आ रहा है डी, यानी ऑल ऑफ अबव। ओके, बाकी लोग क्यों नहीं कर रहे हैं आंसर?
ए। <clears throat> चलिए भाई, अ फ्यू यानी some, some parrots are not pigeon, ठीक है, ये हो गया आपका पैरेट, ठीक है, और सम पैरेट यानी इसमें से कोई एक पोर्शन जो है पिजन नहीं है, ठीक हो गया, pigeon. All pigeon are white, सारे के सारे जो पिजन है वो व्हाइट हैं, ठीक। No white is green, no white is green, चलो ठीक है। अब उसके बाद no green is pigeon, no green is pigeon, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही है, क्योंकि नो ग्रीन इज पिजन, क्योंकि पूरा का पूरा पिजन व्हाइट के अंदर है। No parrot is green, no parrot is green, कोई संबंध नहीं है इसका आपस में, ठीक है, कोई संबंध है नहीं है, ठीक। फिर उसके बाद some pigeon are not parrot, some pigeon are not parrot, नहीं, गलत होगा। क्यों गलत होगा? इसीलिए गलत होगा। नहीं भाई, सभी लोग, कोई डी कह रहा है, कोई ई कह रहा है। देखो भाई, पहला वाला तो फॉलो करेगा ही करेगा, नो ग्रीन इज पिजन बिल्कुल फॉलो करेगा, नो पैरेट इज ग्रीन बिल्कुल कोई संबंध नहीं है। तीसरा वाला जरा समझिए ध्यान से, some pigeons are not parrot, कुछ पिजन जो है पैरेट नहीं है, ठीक है, ऐसा तो नहीं बोला गया। हमसे क्या बोला गया? हमसे बोला गया, जरा ध्यान से इसको समझना, थोड़ा सा डिफिकल्ट है समझना इसको। हमसे उसने क्या बोला है? हमसे बोला है कि some parrot are not pigeon, हमसे ये बोला है, यानी इसका कुछ एक पोर्शन जो है पिजन नहीं है। तो हम इस स्टेटमेंट को चेंज नहीं कर सकते कि some pigeon are not parrot नहीं कह सकते। लेकिन ये क्वेश्चन कुछ इस तरीके का होता कि नो पैरेट, ध्यान से सुनिएगा, नो पैरेट इज पिजन यदि होता तब इसके सारे कंक्लूजन कौन-कौन से होते कि some parrot are not pigeon और some pigeon are not parrot. लेकिन यहाँ पे नो वाली कंडीशन नहीं है, यहाँ पे सम नॉट वाली कंडीशन है, तो ऑप्शन नंबर ए होगा ओनली सी वन फॉलोज। ठीक है, समझ में आया? Got it? चलो क्वेश्चन नंबर 43 आपके सामने है, जल्दी से क्वेश्चन नंबर 43 क्विकली, क्वेश्चन नंबर 43। बी ऑप्शन के साथ गई हैं बबीता, यानी आइदर का केस लग रहा है सी वन और सी थ्री में। ओके चलिए बाकी लोग भी बताएं जल्दी से क्या आंसर होगा।
कोई आंसर नहीं आ रहा भाई, क्या बात हो गई। Some hours are minute, some hours are minutes, all clock are minute, यानी क्लॉक इसके अंदर आ जाएगा। ठीक है, चलो मैं इसको इरेज करके दोबारा लिख देता हूँ। ऑल क्लॉक्स आर मिनट्स यानी ऑल क्लॉक्स आर मिनट्स, और सम आवर्स आर मिनट यानी some hours are minute, no minute is second यानी नो मिनट इज सेकेंड। ठीक है, चलो अब देखो some hours are clocks, some hours are clock, कोई डायरेक्ट रिलेशन है क्या? यदि यहाँ पॉसिबिलिटी होती कि भाई some hours are a clock is a possibility, तब इसको हम सही कर सकते थे, लेकिन अब तो ये गलत है क्योंकि डायरेक्ट रिलेशन तो है ही नहीं। All seconds, all seconds being clock is a possibility, क्या सारे के सारे सेकंड क्लॉक हो सकते हैं? देखो सारे के सारे सेकंड को क्लॉक बनाने के लिए हमें सेकंड को इसके अंदर डालना पड़ेगा। ध्यान से समझिएगा, हमें सारे के सारे सेकंड को क्लॉक बनाने के लिए इस सेकंड को इसके अंदर डालना पड़ेगा, और यदि हम सेकंड को इसके अंदर डालेंगे तो हमारा कौन सा स्टेटमेंट गलत हो जाएगा? ये वाला स्टेटमेंट हमारा गलत हो जाएगा कि नो मिनट और सेकंड, ये वाला स्टेटमेंट क्या कन्वर्ट हो जाएगा कि ऑल, नो की जगह ऑल मिनट और सेकंड हो जाएगा, लेकिन स्टेटमेंट तो हमको चेंज नहीं करना है, तो इसका मतलब जो आंसर होगा ये पॉसिबिलिटी क्या हो जाएगी आपकी, गलत हो जाएगी। समझ में आया नहीं आया? ठीक है, चलो अब आगे देखो। Okay, no hour is clock, no hour is clock, इसमें भी कोई रिलेशन नहीं है, दो गलत हैं भाई, क्या पता इधर और लग जाए। सम आर क्लॉक तो है आपका, सम और नो भी है, यानी फर्स्ट और थर्ड में आइदर लगेगा, आइदर सी वन और सी थ्री फॉलोज। ठीक है गाइज, चलो बहुत बढ़िया। अब हम लोग एक और क्वेश्चन करते हैं 44, बहुत छोटा सा क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर करते हैं। No Coke is Sprite, no Pepsi is Coke. चलो आंसर बताओ, मैंने बना के भी दे दिया फिगर जल्दी से। Sir if some hours are minute then why some are not clock, some hours are minute. Okay Vinita, just do this question first, question number 44, then I'll switch to the question number 43 for you. Okay, I'll, I'll solve your problem, don't worry. First of all question, uh, question number 44 solve करिए, उसके बाद मैं आपका क्वेश्चन, uh, जो डाउट है उसको क्लियर करता हूँ। बबीता गई है ऑप्शन नंबर डी के साथ। ओके, चलो भाई सभी लोग डी कह रहे हैं answer. No Sprite is Pepsi, Sprite और पेप्सी का कोई संबंध है आपस में? नहीं है, तो ये गलत हो जाएगा। All Pepsi are Sprite, all Pepsi Sprite कोई संबंध नहीं है। अब देखो यहाँ पे दोनों गलत हैं, आइदर और वाली कंडीशन भी है, लेकिन अच्छा स्प्राइट और पेप्सी भी है, लेकिन ऑल प्लस नो में कभी भी आइदर और नहीं लगता है, इसीलिए नाइदर कंक्लूजन वन और सेकंड फॉलोज आपका क्या होगा, आंसर होगा। कई लोग हो सकता है आइदर लगा दें, लेकिन आइदर आपको यहाँ पे नहीं लगाना है। अब जरा मैं विनीता का प्रॉब्लम सॉल्व करूँ, that is of question number 43। क्या पूछ रही थी विनीता आप कि sir if some hours are mint, some hours are mint, then why some hour are not clock, some hour are not clock. ठीक है विनीता, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान दीजिए इधर। ठीक है, देखो देखो विनीता, सम आवर्स आर मिनट तो आपको स्टेटमेंट में दे रखा है, आपको स्टेटमेंट में बोला हुआ है ना सम आवर्स मिनट, इसलिए हमने बना दिया। अब आर और क्लॉक क्यों नहीं हो सकते? क्या यहाँ पे कोई डायरेक्ट रिलेशन है? क्या यहाँ पे कोई डायरेक्ट रिलेशन है? कोई यहाँ पे डायरेक्ट रिलेशन नहीं है। ठीक है, एक सेकंड रुकना, ये कुछ क्या बताऊँ मैं, कभी-कभी बड़ा परेशान कर देता है। चलो, क्या यहाँ पे कोई डायरेक्ट रिलेशन है? नहीं है। एच और सी में कोई भी डायरेक्ट रिलेशन हमारे पास नहीं है यहाँ पे। ठीक है, तो इसीलिए हम एच और सी में कोई रिलेशन नहीं बता सकते। हाँ, एच और एम में रिलेशन है, आर और मिनट में रिलेशन है कि भाई सम आर और मिनट भी हो सकता है और सम मिनट और आर भी हो सकता है, लेकिन क्लॉक से हम रिलेशन एच का नहीं बता सकते, लेकिन केवल पॉसिबिलिटी के केस में बता सकते हैं। क्यों? यदि हमारे पास क्वेश्चन है कि some hour are clock is a possibility या some clocks are hour is a possibility, तो हम यदि इसको इसके अंदर डाल दें एक बार के लिए तो हमारे स्टेटमेंट में कोई परिवर्तन नहीं होगा, तो पॉसिबिलिटी के केस में सही हो जाएगा, बाकी केस में सही नहीं होगा। ठीक है, चलो क्वेश्चन नंबर 45 जल्दी से guys, question number 45, excuse me, question number 45, आसान question. Some mobiles are laptop, some mobiles are laptop, no laptop are tablet. जल्दी से क्वेश्चन नंबर 45 का सोल्यूशन बताइए, आंसर बताइए, जल्दी से बताइए, जल्दी जल्दी करिए, 10:30 हो गए हैं। ठीक है, और 4 क्वेश्चन ही बचे हैं तो मैंने सोचा करा देता हूँ, जल्दी से बताओ लेकिन, ठीक है, लेट मत करो। और जो लोग लेट आते हैं गाइस, कोशिश करिए 9 बजे आने की। आज डायरेक्शन की क्लास थी, है ना, लास्ट में क्वेश्चन खत्म हो गए थे डायरेक्शन के, इसीलिए मैंने आ, आपको ये जो एक स्लॉग मैंने दिया था टेलीग्राम में सॉल्व करने के लिए, वो कई लोगों ने सॉल्व नहीं किया, इसीलिए मैंने इन क्वेश्चंस को दोबारा करवा रहा हूँ आज। Come on come on come on, जल्दी आंसर बताइए, जल्दी जल्दी जल्दी।
हाँ बिल्कुल, अरे वाह, वर्षा ने बिल्कुल सही किया भाई, मैंने गलत कर दिया यहाँ पे। चलो कोई बात नहीं, आप लोग सही कर दो, गलती हो जाती है बातों बातों में। सम मोबाइल्स आर लैपटॉप्स है, बिल्कुल Varsha, some mobiles are laptop है, नो लैपटॉप इज टैबलेट है, मैंने गलत बना दिया था। Some tablets are not mobile, कुछ ऐसे टैबलेट हैं क्या जो मोबाइल नहीं है? कोई नहीं। देखो some tablet are not mobile नहीं हो सकता, लेकिन यदि मैं बोलूं कि some mobile are not tablet तब हो सकता है, क्योंकि कुछ मोबाइल ऐसे हमारे पास हैं जो टैबलेट नहीं है, तो ये क्या होगा, गलत होगा, है ना। All tablets being mobile is a possibility, all tablet being mobile is a possibility बिल्कुल हो सकता है। कैसे हो सकता है, जरा ध्यान दीजिए, ठीक है। यदि मैं क्या करूं, यदि मैं इस टैबलेट को एम के अंदर डाल दूं और यहां से नो का रिलेशन कर दूं कि भाई कोई भी जो आपका लैपटॉप है वो टैबलेट नहीं हो सकता, लेकिन सारे के सारे टैबलेट क्या हो सकते हैं, मोबाइल हो सकते हैं। हमारे इन दोनों में से कोई स्टेटमेंट चेंज हो रहा है क्या? नहीं हो रहा है, दोनों स्टेटमेंट अपनी जगह सही है, तो इसका मतलब पॉसिबिलिटी वाला आपका सही होगा, यानी conclusion second follows option number B. किसी का आंसर सही नहीं आया भाई, क्यों, क्यों नहीं आया? ऑप्शन नंबर बी आएगा ना, कंक्लूजन सेकंड फॉलो करेगा, पॉसिबिलिटी फॉलो करेगा, ठीक है। अंकित सर आप कहाँ से बीच बीच में आ जा रहे हैं, मतलब क्लास में रेगुलर हैं या कभी-कभी आ रहे हैं? I am not getting this point, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी फॉलो होगा, फर्स्ट वाला फॉलो नहीं होगा। क्यों? क्योंकि यदि हम टैबलेट को मोबाइल के अंदर डाल दें तो हमारे स्टेटमेंट में कोई परिवर्तन, कोई भी चेंज नहीं हो रहा है। चलो क्वेश्चन नंबर 46 मैं ही करा दे रहा हूं भाई। All biscuits are butter, all biscuits are butter, ठीक है। नो बटर इज ब्रेड, ये ब्रेड है और ये बटर है, ठीक है। At least some bread are butter, यानी एटलीस्ट का मतलब सम ही होता है, सम ब्रेड आर बटर, तो भाई ब्रेड ये है, बटर ये है, कोई संबंध नहीं है। No biscuit is bread, no biscuit is bread बिल्कुल सही है, क्योंकि कोई भी बटर आपका ब्रेड नहीं है और बिस्किट जो है ब-, अ, बटर के अंदर आ रहा है, तो नो बिस्किट इज ब्रेड बिल्कुल सही होगा, ठीक है। यानी कंक्लूजन सेकंड फॉलोज, ठीक है। Okay Ankit sir, no problem. चलो भाई क्वेश्चन नंबर 46 हो गया, 47 जल्दी जल्दी मैं बता दे रहा हूँ क्वेश्चंस, ठीक है। Okay, some sites are haunted, some sites are haunted, some sites are adventurous, some sites are adventurous, ठीक है। तो some adventurous sites are haunted, some adventurous sites, यानी जो ये वाला पोर्शन है वो कह रहा है कि हॉन्टेड है। भाई कोई श्योरिटी है क्या? कोई श्योरिटी नहीं है। यदि पॉसिबिलिटी होता तब जाके ये सही होता, ठीक है, तो ये गलत हो जाएगा, पॉसिबिलिटी नहीं है ना। Some haunted sites are adventurous, some haunted sites, ये वाला, ठीक है, ये भी कोई पक्का नहीं है, कोई श्योर तो नहीं है ना, है ना, कोई श्योर है नहीं है। अब देखो यहाँ पे सम और सम है, कोई नो वाला केस भी नहीं है, तो आइदर और भी नहीं हो सकता। यदि ये दोनों पॉसिबिलिटी में होते तो दोनों सही हो जाते, क्योंकि पॉसिबिलिटी में नहीं है तो दोनों गलत होंगे। Neither conclusion one nor second follows. Question number 48, all apartments are simplex.
All apartments are simplex, no simplex is duplex. तो नो डुप्लेक्स इज अपार्टमेंट बिल्कुल सही है भाई, क्योंकि कोई सिंप्लेक्स डुप्लेक्स नहीं है और कोई डुप्लेक्स सिंप्लेक्स नहीं है, और सिंप्लेक्स के अंदर आपके अपार्टमेंट आते हैं तो कोई अपार्टमेंट आपका डुप्लेक्स भी नहीं होगा। नो अपार्टमेंट इज डुप्लेक्स, बिल्कुल दोनों ही एक ही स्टेटमेंट है, बस इधर उधर कर दिया है, दोनों आपके सही होंगे, बोथ कंक्लूजन फॉलोज ई। ठीक है, चलो क्वेश्चन नंबर 49 देखो। अब मैं बता दे रहा हूँ क्योंकि बहुत टाइम नहीं है। No crab is star fish, no crab is star fish, no octopus is crab, no octopus is crab, no star fish octopus, कोई संबंध है क्या आपस में? कोई संबंध नहीं है, तो हम रिलेशन तो बना ही नहीं सकते। फिर all octopus are star fish, all octopus star fish, कोई संबंध नहीं है, लेकिन दोनों गलत हैं तो आइदर और हो सकता है ना। ठीक है, दिमाग का फ्यूज आईडी उड़ जाता है इन क्वेश्चंस में। कोई बात नहीं विक्रम, जब बार बार करोगे तो सब ठीक हो जाएगा। ठीक है, डाटा खत्म हो गया है, ओके ठीक है, तो गलत हो गया, लेकिन ऑल प्लस नो में कभी भी आइदर का केस नहीं होता है, भले ही स्टार स्टार और ऑक्टोपस ऑक्टोपस आ रहा हो, तो ऑल और नो में कभी भी आइदर का केस नहीं होता, यानी नाइदर वन और सेकंड फॉलोज। ठीक है, लास्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 50। ठीक है, चलो question number 50, all phones are charger, all phones are charger, no charger is battery, at least some batteries are charger, battery का चार्जर से कोई संबंध है? नहीं है, गलत हो गया। No phone is battery, no phone is battery बिल्कुल सही है, यानी ओनली सेकंड फॉलोज। ठीक है गाइस, मजा आया क्लास में, बहुत लोग क्लास छोड़ के जा चुके हैं, लेट हो गया इसलिए। ठीक है, चलो बहुत टाइम ले लिया मैंने आप लोगों का आज। ओके, तो मिलेंगे कल फिर से 9 बजे। तबीयत थोड़ी है नासाज, लेकिन ठीक है, क्लास ले सकते हैं। जब मैं क्लास ले सकता हूँ तब मैं ले लेता हूँ। कल बहुत ज़्यादा खराब थी तबीयत, इसलिए मैं क्लास नहीं ले पाया था। ठीक है, आज हमने बहुत डेढ़ घंटे से ऊपर पढ़ लिया आपने, लगभग लगभग 2 घंटे होने वाले हैं, आने वाले 20 मिनट में 2 घंटे हो जाते यदि हम रेगुलर क्लास करते, लेकिन स्ट्रेंथ वैसी कम हो गई है, सोने का समय हो गया मुझे लग रहा है सभी के। ठीक है, तो कल मिलेंगे आप लोगों से, तब तक लास्ट के 4 क्वेश्चन जो मैंने कराए हैं देख लीजिएगा। ठीक है, बाय बाय गाइस, अपनी सेहत का ध्यान रखिए, मौसम बदल रहा है, हमारी तबीयत खराब हो जाए, sir I have joined, yes Nitin, आप शुरू से लेकर एंड तक थे, thank you so much for this. तो हमारी तबीयत खराब हो जाए यानी मेरी खराब हो जाए कोई दिक्कत नहीं है, आपकी नहीं होनी चाहिए। ठीक है, आपकी इसलिए नहीं होनी चाहिए क्योंकि आपका एग्जाम है और आपका एक दिन भी यदि वेस्ट होगा अभी तो आप समझिए कि आपका करोड़ों का नुकसान है वो। ठीक है, ओके गाइस, चलो मजा आ गया Vikram. Okay, yes, I will take, take care of about my health Vikram and you too. आप लोग सभी लोग अपनी सेहत का ध्यान रखिए। मैंने क्या कहा, हमारी खराब हो जाए कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपका एग्जाम है, आपकी खराब नहीं होनी चाहिए इस समय में। ठीक है, चलो ओके गाइस, मिलते हैं फिर कल आप लोगों से। ठीक है, bye bye guys, good night, अपना ध्यान रखिए। हाँ, टेलीग्राम में नितिन आप मुझे डीएम कर दीजिएगा, ठीक है, डायरेक्ट मैसेज करिएगा। ओके अमित, अच्छी क्लास थी, इसी तरह से सपोर्ट करते रहिए, पढ़ते रहिए, सपोर्ट क्या पढ़ते रहो, जो पुराने सेशन है उनको भी रिवाइज करते रहो। ओके विनीता, मेरी भी नहीं होगी, मैं पूरा ध्यान रखूंगा। ठीक है, चलो thank you so much for this care all of you. Okay guys, अब तो सच्ची में बाय बाय। ओके बबीता।
Thank you. चलो बाय बाय गाइस, अब चलते हैं, मिलेंगे कल आपसे। गुड नाइट, टेक केयर, पढ़ते रहिए और सीखते रहिए। हाउ नितिन, अ, कुछ नहीं करना, आप ना वहाँ पे जाके टेलीग्राम पे आप मुझे चलो मैसेज तो करो, आप ग्रुप में ही मैसेज कर दो कि I am Nitin करके, I will message you my personal number, okay? मैं आपको मैसेज कर रहा हूँ, यदि आपने ग्रुप ज्वाइन कर लिया है तो मैं आपको मैसेज कर रहा हूँ, डोंट वरी, ठीक है। चलो ओके, फाइनली लास्ट वाला बाय बाय, अब बहुत बार बाय बाय बोल दिया मैंने। Okay, bye bye guys, good night.